चलो स्टार्ट करने जा रहे हैं दोस्तों। चलो भाई स्टार्ट करें। चलिए दोस्तों, तो very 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 good morning. और स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना बहुत ही प्यारा सा सब्जेक्ट, नाम क्या दोस्तों इसका? ऑडिट। चलिए तो ऑडिट के अंतर्गत दोस्तों अपन बातचीत करने वाले हैं एक हमारे स्टैंडर्ड की जो कि चालू हो चुका है, जिसका नाम क्या दोस्तों? SA 530 नाम है इसका क्या दोस्तों? ऑडिट सैम्पलिंग। चलिए ऑडिट सैम्पलिंग के बारे में अपन ने समझा था कि भाई ये ऑडिट सैम्पलिंग क्या होता है। तो जब अपन ऑडिट प्रोसीजर लगाते हैं to less than 100% of the item in a population, उस कंसेप्ट को अपन क्या बोलते हैं दोस्तों? Audit sampling. Audit sampling के बारे में अपन ने समझा था कुछ कुछ जगहों पर आपको ऑडिट सैम्पलिंग नहीं करनी चाहिए, like opening and closing balances में, लाइक बीआरएस आइटम्स में, लाइक कोई भी ऐसे मैटर जिसमें कंपटीशन होता है जो कि स्मॉल इन नंबर होते हैं लेकिन मटेरियल होते हैं, या फिर स्टैट्यूटरी ड्यूज होते हैं, या लॉ ने बोला है जिसे चेक करना जरूरी है। सीजनल इंडस्ट्री में आप एनुअल वाइज आप क्या नहीं कर सकते, सैम्पलिंग नहीं कर सकते। फिर अपन ने टाइप्स ऑफ सैम्पलिंग के बारे में पढ़ा था, दो होते हैं, एक होता है स्टैटिस्टिकल, एक होता है नॉन स्टैटिस्टिकल। जब अपन स्टैटिस्टिक्स का यूज करके बनाते हैं, अगर सैम्पलिंग करते हैं उसे क्या बोलते हैं? स्टैटिस्टिकल। जब अपन अपने पीजे से करते हैं उसे अपन क्या बोलते हैं? Non statistical. कौन सा कॉम्प्लेक्स है? स्टैटिस्टिकल। कौन सा सिंपल है? Non statistical. किसके अंदर बाइजनेस होती है? Non statistical. किसमें बाइजनेस नहीं होती? स्टैटिस्टिकल। किसके अंतर्गत आप कैलकुलेटेड रिस्क पे आते हैं? स्टैटिस्टिकल। चलिए इसके बाद अपन ने बातें किया था दोस्तों, that is about the concept of audit in depth. Audit in depth का मतलब होता है examination of a few selected item, और वो आइटम को हम बिगनिंग से लेकर के एंड तक through entire flow of transaction अपन क्या करते हैं दोस्तों, वर्कआउट करते हैं, उसे अपन क्या बोलते हैं? Audit in depth. Next अपन ने कंसेप्ट समझा था कि भैया सैंपलिंग करने के अलग-अलग बहुत सारे क्या होता है दोस्तों, मेथड्स होते हैं। मेथड्स ऑफ सैंपलिंग अपन ने देखा था, पहला कौन सा होता है बताएंगे दोस्तों, रैंडम, दूसरा सिस्टमैटिक, तीसरा मॉनेटरी, चौथा हैपहैज़र्ड, फिर ब्लॉक और फिर वैल्यू वेटेड। रैंडम में भी दो होते हैं, एक होता है सिंपल, एक होता है स्ट्रेटिफाइड। अगर हम बात करें सिंपल रैंडम सैंपलिंग, मतलब हम कोई भी यूनिट को हम उठा सकते हैं, मतलब every unit in a population has got a equal chance of selection, तो उसे अपन क्या बोलते हैं बताइए दोस्तों, रैंडम सैंपलिंग। स्ट्रेटिफाइड में अपन पहले हेट्रोजीनियस को किसमें कन्वर्ट करते हैं, होमोजीनियस में। अलग-अलग पॉपुलेशन बनती है, उन पॉपुलेशन में आप अपने मन से क्या करते हैं, रैंडम सैंपलिंग करते हैं। ओके, इसके बाद अपन ने पढ़ा था सिस्टमैटिक सैंपलिंग, जिसके अंतर्गत अपन क्या करते हैं दोस्तों, पूरे के पूरे जो पॉपुलेशन है उसको डिवाइड करते हैं सैंपलिंग यूनिट से, जो बीच में आता है उसे बोलते हैं सैंपलिंग इंटरवल। उस सैंपलिंग इंटरवल के हिसाब से अपन सिस्टमैटिक बेस पर क्या करते हैं, सैंपलिंग करते हैं। नेक्स्ट अपन ने समझा था मॉनिटरी। मॉनिटरी के अंतर्गत हमने जाना था कि भैया यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर यूज होता है जिसका नाम क्या है दोस्तों, आइडिया। और आइडिया क्या करता है दोस्तों, आइडिया बेसिकली हर एक मॉनिटरी यूनिट को एक क्या मानता है, सैंपल।
याद आ रहा है? पक्का? चले। हैप्जर्ड, हैप्जर्ड मतलब कुछ भी अगर आप करते हैं उसे अपन क्या बोलते हैं? हैप्जर्ड। हैप्जर्ड और रैंडम में अंतर ये होता है कि रैंडम के अंतर्गत दिया हुआ रैंडम नंबर टेबल या फिर आप कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं। हैप्जर्ड के अंतर्गत आपका प्योर कैसा होता है? नॉन स्टैटिस्टिकल होता है। क्या याद आ रहा है सब कुछ? ओके, नेक्स्ट कंसेप्ट था ब्लॉक। ब्लॉक के अंतर्गत आप क्या करते हैं, आप एक ब्लॉक बना लेते हैं, जैसे कि डी मार्ट is a block. एक तरीके से डी मार्ट कितने सारे स्टोर्स हैं, सौ स्टोर्स हैं, हर स्टोर के अंदर हर प्रकार के आपको ट्रांजैक्शन दिख जाएंगे। आप उन सौ स्टोर में से दस ही स्टोर को कर लो तो उसे अपन क्या बोलेंगे? Block sampling. फिर वैल्यू वेटेड मतलब जिसकी वैल्यू ज्यादा रहेगी आप उसको क्या करोगे, इज्जत दोगे, ठीक है। ज्यादा महंगी चीज, ज्यादा मटेरियल चीज को आप ज्यादा इज्जत दोगे तो वो किस में आ जाएगा बताइए दोस्तों, that is, uh, value weighted. बताइए कोई भी डाउट इसमें? फिक्स है, अच्छे से समझ में आया? चलिए अब अपन जो नेक्स्ट कंसेप्ट के बारे में बातचीत करने वाले हैं दोस्तों, वो कंसेप्ट का नाम है सैम्पलिंग रिस्क। क्या अपन ने कल सैम्पलिंग रिस्क के बारे में भी पढ़ लिया था, क्या याद है? चलिए सैम्पलिंग रिस्क के बारे में अपन ने समझा था, सैम्पलिंग की वजह से गलत ओपिनियन देने का खतरा। इन अदर वर्ड्स, अगर मैं सैम्पलिंग नहीं करता तो मां कसम वो ओपिनियन नहीं देता जो मैंने दे दिया। मतलब भाई मैंने डिफरेंस दे दिया ओपिनियन का। अगर मैं सैम्पलिंग के बदले अगर पूरा ऑडिट प्रोसीजर लगाता, हंड्रेड परसेंट चेकिंग करता, तो my opinion will be different from the opinion which I have just given because of what दोस्तों, सैम्पलिंग। इसे अपन क्या बोलते हैं, सैंपल रिस्क। समझ में आ गया? सैम्पलिंग रिस्क में भी अपन ने देखा था कि भैया सैम्पलिंग रिस्क आपको दोनों जगह देखने के लिए मिलेगी, टेस्ट ऑफ कंट्रोल में भी और टेस्ट ऑफ डिटेल्स में भी। टेस्ट ऑफ कंट्रोल मतलब कौन सा कंट्रोल? इंटरनल कंट्रोल। और टेस्ट ऑफ डिटेल मतलब ट्रांजैक्शंस ऑफ बैलेंसेस का। अब टेस्ट ऑफ कंट्रोल में क्या होगा, हमें ऐसा लगेगा कंट्रोल अच्छा है, लेकिन एक्चुअली में अच्छा अच्छा हमें लग रहा है कि कंट्रोल अच्छा नहीं है, लेकिन एक्चुअली में होगा। हमें लग रहा है कि है लेकिन नहीं है। इससे हमारा क्या अफेक्ट हो जाएगा? ओपिनियन। ओपिनियन अफेक्ट होगा तो क्या खराब हो गया? इफेक्टिवनेस। हमें ऐसा लग रहा है कि कंट्रोल अच्छा नहीं है बट एक्चुअली में है, तो हम और मेहनत करेंगे और चेकिंग करेंगे, इससे क्या खराब हो जाएगी हमारी एफिशिएंसी। कोई भी डाउट इसमें? पक्का? चलिए, what is non sampling risk? क्या होता होगा बेटा नॉन सैम्पलिंग रिस्क? जो सैम्पलिंग रिस्क नहीं होता उसे अपन क्या बोलते हैं? नॉन सैम्पलिंग रिस्क। मतलब यहां पे डिफरेंस इन ओपिनियन आया but it was not because of sample, sampling की वजह से नहीं आया, ये नॉर्मली किसी और वजह से आया। सर क्या वजह थी? Human mistake. दूसरा, मिस इंटरप्रेटिंग दी सैंपल रिजल्ट्स, आपने सैंपल रिजल्ट को ठीक से इंटरप्रेट नहीं किया, या ऑडिट प्रोसीजर आपने वो लगाया जो कि लगाना नहीं चाहिए था, या फिर एररनेस इंफॉर्मेशन पर आपने क्या किया, रिलाई किया। तो these are the reason जिसकी वजह से कौन सा रिस्क आता है, नॉन सैंपलिंग रिस्क। क्या ये बात समझ में आ गई? पक्का? चलिए, अब हम एंटर करने जा रहे हैं to the next standard S A five thirty, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और प्लस अभी इस बार मॉड्यूल में काफी भर भर के ना एस ए फाइव थर्टी के बारे में लिखा है, इतना भर भर के लिखा, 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 इतना लिखते ही जा रहे बेटा, इतना पहले मॉड्यूल में नहीं था जितना अभी है, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली अगर हम बात करें तो इसके लिए आपके सामने मैं आपको दिखाऊंगा चार्ट, उस चार्ट से अपन पढ़ेंगे तो चीज़ें काफ़ी आसान हो जाएंगी। बट अभी समझते हैं, पहला कंसेप्ट तो भाई ये है कि भाई ये एस ए फाइव थर्टी किसके ऊपर है बताइए, ऑडिट सैम्पलिंग के ऊपर, जिसमें ऑब्जेक्टिव क्या है, to provide a reasonable basis to draw conclusion about the population from which sample is selected. तो वो जो पॉपुलेशन है उस पर हम क्या देने वाले हैं, ओपिनियन, जिसमें से क्या सेलेक्ट करने वाले हैं, सैंपल को। क्या ये बात समझ आए? तो पॉपुलेशन सही होनी चाहिए। अब इसके लिए अगर अपन, आ, जाएंगे अंदर पढ़ने के लिए तो पहले तो ये जानना पड़ेगा अलग-अलग वर्ड्स के क्या मतलब है। जैसे एक वर्ड है ऑडिट सैम्पलिंग, ये क्या होता है ऑडिट सैम्पलिंग? ऑडिट प्रोसीजर लगाना to less than hundred percent of the items in a population is a audit sampling. तो अगर अपन बात करें दोस्तों, आपसे कोई पूछे भाई what is audit sampling, तो आप बोलेंगे application of audit procedure to less than hundred percent of the item within a population and such that, ऐसा लगाना है such that sampling unit have got a equal chance of selection. Next word है पॉपुलेशन। What is population? जिसमें से डेटा को सेलेक्ट किया जाता है। The entire set of data from which sample is selected. चलो, सैंपलिंग रिस्क याद है, अभी अभी अपन पढ़ के आए हैं। इसके अंदर देखो एक आपको दिख रहा है टेस्ट ऑफ कंट्रोल और एक आपको क्या दिख रहा है, test of, test of control में भी एक टाइप वन है और एक टाइप टू है। टाइप वन क्या बोल रहा है, हमें लग रहा है कि इफेक्टिव है लेकिन एक्चुअली में नहीं है, या फिर हमें लग रहा है मटेरियल में से स्टेटमेंट नहीं है लेकिन एक्चुअली में है। देखो एक जगह में से स्टेटमेंट लिखा है, क्यों एक जगह में से स्टेटमेंट लिखा है? क्योंकि वो किसकी बात कर रहा है, टेस्ट ऑफ डिटेल की। और एक जगह पर आपको डिविएशन जैसा वर्ड भी देखने के लिए मिल सकता है, तो वो किसके बारे में बोल रहा है, टेस्ट ऑफ कंट्रोल। एक जगह हमें लग रहा है इफेक्टिव है लेकिन एक्चुअली में नहीं था, एक जगह हमें लग रहा है कि मटेरियल में से स्टेटमेंट नहीं है लेकिन एक्चुअली में थी। ये दोनों चीजें जो है यह ओवर रिलायंस। ओवर रिलायंस मतलब ज्यादा विश्वास करना, क्या करना, ज्यादा विश्वास करना। इसके कारण तुम्हारा क्या इफेक्ट होगा, ऑडिट की इफेक्टिवनेस। यहां तक सही है। सेकेंड पॉइंट मैं किसी भी बच्चे से पूछूंगा, मुझे जानना है वाकई में आपको पता है कि नहीं पता है। जल्दी से टाइप टू पढ़ेंगे और मैं आपसे पूछने वाला हूं, जल्दी से बताएंगे टाइप टू।
चलिए भाई राहुल बताओ क्या लिखा है?
Type two.
हाँ type 2,
So control less, less effective हम, हमको लग रहा है पर ज़्यादा इफेक्टिव है।
वेरी गुड। कंट्रोल क्या है? लेस इफेक्टिव लग रहा है लेकिन अच्छा है, तो हम विश्वास ज्यादा कर रहे हैं कम कर रहे हैं? कम कर रहे हैं, ये अंडर रिलायंस हो गया। या फिर हमें लग रहा है मिस स्टेटमेंट नहीं है, सॉरी है, मिस स्टेटमेंट है, हमें लग रहा है बट एक्चुअली मिस स्टेटमेंट नहीं है, तो अगेन हमारे यहाँ पे क्या हो रहा है? कम विश्वास हो रहा है, इनकरेक्ट जजमेंट हो गया हमारा, तो इसकी वजह से हम ज़्यादा चेकिंग करेंगे तो हमारी क्या खराब होगी? एफिशिएंसी। चलो समझ में आ गया होगा। Non sampling risk, the risk that auditor reaches an erroneous conclusion for not related to sampling risk. Okay, फिर एफ पॉइंट पाएँगे, ई को छोड़ेंगे, सैम्पलिंग यूनिट। ये क्या होता होगा बेटा? जो भी यूनिट एक पॉपुलेशन में आप उठाते हो जिस पर ऑडिट प्रोसीजर लगाते हो उसे क्या बोलते हैं? Sampling unit. Statistical sampling जिसमें स्टैटिस्टिक्स का इस्तेमाल होता है। चलो अब आते हैं एच और आई में। आप मुझे बताएँगे एच में क्या लिखा है? टॉलरेबल मिस स्टेटमेंट, और यहाँ लिखा है टॉलरेबल रेट ऑफ डिविएशन। दोनों अलग अलग है, सेम सेम है। ये किसके बारे में बात कर रहा है? याद है आपको मैंने बताया था इंटरनल कंट्रोल में मिस स्टेटमेंट नहीं होता। इंटरनल कंट्रोल में क्या होता है? डिविएशन। Very good. तो मिस स्टेटमेंट किसमें होता है? बैलेंसेस में एंड ट्रांजैक्शन में। तो भाई जब बैलेंसेस और ट्रांजैक्शन के बारे में बातचीत होगी तो मिस स्टेटमेंट। तो टॉलरेबल मिस स्टेटमेंट मतलब क्या बोलना चाहता है? टॉलरेबल मिस स्टेटमेंट मतलब एक बैलेंस में एक ट्रांजैक्शन में क्या है? मिस स्टेटमेंट है। एक बैलेंस में एक ट्रांजैक्शन में क्या है बोलो? मिस स्टेटमेंट है। क्यों है? क्यों है? क्योंकि वहाँ पर हमने ठीक तरीके से एंट्री नहीं किया, हमने वाउचर्स को नहीं किया। ओके भाई मिस स्टेटमेंट है, ठीक है, लेकिन हम कितना मिस स्टेटमेंट झेल सकते हैं उसे अपन क्या बोलेंगे? टॉलरेबल। सर हम मिस स्टेटमेंट तो 1% भी नहीं झेलेंगे। नहीं भैया झेलना पड़ेगा, क्योंकि तुम्हें वैसे भी एब्सोल्यूट अश्योरेंस नहीं देना है। कैसा अश्योरेंस देना है? रीजनेबल अश्योरेंस देना है। तो क्या बोला भैया? A monetary amount set up by the auditor Which the auditor seeks to obtain appropriate level of assurance that monetary amount set up by the auditor is not exceeded by the actual misstatement. तो बोल रहा है भैया क्या एक मॉनेटरी अमाउंट जो कौन सेटअप कर लेता है? ऑडिटर, जिसमें वो ये सोच लेते हैं कि भैया इतना मैं झेल सकता हूं, अगर इसके ऊपर गया तो फिर मैं झेल नहीं पाऊंगा। मतलब एक्चुअल मिस स्टेटमेंट हमेशा इसके अंदर रहना चाहिए। मैं क्या बोलता हूं, मैं आपकी तीन गलतियां माफ करूंगा, तो आपकी गलतियां कितनी होनी चाहिए? चार, तीन से कम। एक्चुअली गलतियां करो, तीन से कम करो, तीन गलतियां माफ है। तो एक्चुअल मिस स्टेटमेंट टॉलरेबल के कम रहना चाहिए, ऑडिटर की इच्छा होती है कि ऐसे ही रहे। मेरी भी तो इच्छा यही है, जब मैंने तीन बोला मतलब तीन के बाद मेरा पारा चढ़ जाएगा, तो इसका मतलब मैं आपको ये बोल रहा हूं कि भैया एक्चुअल भी तीन के क्या रहनी चाहिए अंदर, तीन के अंदर रहेगी मैं कुछ नहीं बोलूंगा क्योंकि मैं झेलने की शक्ति रख रहा हूं। तो वही बात लिखी है, क्या लिखा है? A monetary amount set up by the auditor in respect of which the auditor seeks to obtain appropriate level of assurance that monetary amount set up by the auditor is not exceeded by the actual misstatement. वो जो monetary amount उसने रखा है वो actual से ज्यादा ना हो। समझ में आ गया? चलो, और ये है रेट ऑफ डिविएशन। इसके अंदर अगर आप पढ़ेंगे तो आपको एक वर्ड दिखेगा, कौन सा? इंटरनल कंट्रोल। क्या यहां तक की चीजें समझ में आ रही हैं? पक्का? अच्छे से? चलिए अब दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो अब हम आएंगे that is about the sampling के अंतर्गत बात की जाए तो हम देखेंगे ये वाला। चलो, तो ऑब्जेक्टिव अपन ने समझ लिया, डेफिनेशन समझ लिया। अब अपन बातें करेंगे किसकी? प्रोसेस की। सैंपल के किसकी? प्रोसेस की। सैंपल प्रोसेस में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें दिखाई देगी। जैसे एक आपको दिखाई देगा sample design, sample size, selection, performing of procedure, nature of deviation, projecting misstatement and evaluating the result. यही तो प्रोसेस होगा। बताओ प्रोसेस क्या होगा? पहले तो अपन सैंपल को डिजाइन करेंगे, ये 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 उठाना है। फिर सैंपल का साइज देखेंगे कितना चेक करना है। फिर जितना सैंपल उठाएंगे उसके ऊपर क्या करेंगे? सैंपल उठा लीजिए, जेब में रख के घूमूं क्या? नहीं, क्या करना है उसके ऊपर? प्रोसीजर्स लगाना है। वेरी गुड। तो अपन क्या करेंगे, सेलेक्ट कर लिए, सेलेक्ट करने के बाद परफॉर्म ऑडिट प्रोसीजर। उस ऑडिट प्रोसीजर को लगाएंगे तो कुछ अपन को गलतियां पता चलेगी, तो उन गलतियों का नेचर समझना है। अच्छा ये गलती बार बार हो रही है, अच्छा ये प्रॉब्लम बार बार हो रही है, तो नेचर समझना है। नेचर समझने के बाद अपन देखेंगे और भी गलतियां हो सकती है क्या। अगर एक गलती मिली है तो चांसेस are that कि और भी इस टाइप की गलतियां हो सकती है। तो प्रोजेक्टिंग और दोस्तों मिस स्टेटमेंट, उसके बाद इवैल्यूएट करेंगे जो रिजल्ट आया है और उसके हिसाब से अपन क्या करेंगे, अपना ओपिनियन फॉर्म करेंगे। तो evaluating the result of audit sampling. तो जल्दी बताएंगे स्टेप पहला क्या बताइए, सैंपल का डिजाइन, फिर सैंपल का साइज, उसके बाद फिर सेलेक्ट, सेलेक्ट करने के बाद उस पर परफॉर्म करना, नेचर ऑफ मिस स्टेटमेंट या डिविएशन देखना, फिर उसको प्रोजेक्ट करना and last evaluate the result.
कोई भी डाउट? से सैंपल डिजाइन क्या होता है? आइए, सैंपल डिजाइन मतलब कि भाई आपको देखना पड़ेगा कि भैया जब मैं सैंपल को उठाऊं, सैंपल को लूं, तो भाई ऑडिटर को ही देखना चाहिए कि भाई ऐसे सैंपल को उठाया जा सके जिस पर मैं काम भी तो कर पाऊं। कोई ऐसा सैंपल उठा लिया जिसपे मैं ऑडिट प्रोसीजर ही नहीं लगा सकता, क्या उठाने का कोई मतलब है क्या? नहीं ना। तो when designing a sample, auditor must consider the purpose to be achieved and the audit procedure to be applied to achieve that purpose. क्या ऑडिट प्रोसीजर मुझे अप्लाई करना है, क्योंकि उसके हिसाब से आप उठाओगे, आपको लगेगा यार ये वाला ऑडिट प्रोसीजर मैं इसके ऊपर नहीं लगा सकता, मैं नहीं उठाऊँगा। एग्जाम्पल के नाम पे, आपका नाम बेटा? अनुष्का। ओके, अनुष्का ने अब न्यू न्यू ज्वाइन किया है। अब मैंने आपको ऐसे 200 पढ़ाया ओवरऑल ऑब्जेक्टिव, अब मुझे किसी बच्चे से पूछना है तो मैं अनुष्का से भी पूछ सकता हूं ना? नहीं पूछ सकता। क्यों नहीं पूछ सकता? क्योंकि वो एक्सेप्शनल है। क्यों एक्सेप्शनल है? क्योंकि अभी उन्होंने पढ़ा नहीं है। तो अगर अपन बात करें बेसिकली, तो उस केस में अगर हम बात करें तो यहां पर अगर देखा जाए तो भाई प्रॉब्लम क्या हुआ कि भाई मैं हर एक सैंपल यूनिट पर क्या नहीं लगा सकता, ऑडिट प्रोसीजर लगा नहीं सकता। तो कुछ कुछ जगह ऐसी होती है जहां पे ऑडिट प्रोसीजर नहीं लगा सकते। जब ऑडिट प्रोसीजर नहीं लगा सकते तो उसको सेलेक्ट करने का भी नहीं, क्योंकि वो कोई काम नहीं आएगा। तो सैंपल को डिजाइन करते समय auditor must consider the purpose to be achieve. मुझे क्या पर्पस अचीव करना है, तो मेरे को ये देखना है, मेरे को पर्पस ये देखना है कि बच्चों को पुराना याद है कि नहीं, तो मैं आप लोगों से पूछूंगा क्योंकि आपने वो क्लासेस को अटेंड किया हुआ है। तो मेरा अगर ये पर्पस है, ये पता करना है कि बच्चों को पुराना याद है कि नहीं, तो मैं उसी बच्चे से पूछूंगा जिस बच्चे ने वो क्लास को अटेंड किया है। समझ में? नहीं तो मैं गलत रिजल्ट निकाल दूंगा। सोचो अनुष्का जवाब नहीं दे पाई, सबके साथ मारा पीटी हो गई, गड़बड़ हो जाएगा ना फिर तो, खामा दिक्कत हो जाएगी। आप बोलोगे अरे सब मेरे से तो पूछते, मैं, मैं बताने को तैयार बैठा हूं। तो ऑन that basis क्या हो जाएगा, गलत सैंपल निकालोगे, गलत रिजल्ट निकल जाएगा। गेटिंग my point? पक्का। नेक्स्ट, कंसिडरेशन ऑफ what दोस्तों, possible deviation of misstatement and what population to use for sampling. आपको देखना पड़ेगा कि यहाँ पे मिस स्टेटमेंट होने के कितने चांसेस है। देखो बेटा, सैंपलिंग भी हर जगह नहीं कर सकते ना। जैसे कैश आइटम, इस पे सैंपलिंग करना क्या अच्छा है? नहीं, बचना चाहिए। अब ठीक है, साइज बहुत बड़ा है तो फिर तो करेंगे, क्या कर सकते हैं, लेकिन फिर भी यहां पे मिस स्टेटमेंट होने के चांसेस ज्यादा है। तो you have to consider कि पॉसिबल डिविएशन या मिस स्टेटमेंट क्या है, और उसके दम पर आपको सोचना चाहिए कि क्या मैं इस पॉपुलेशन को सैंपलिंग के लिए यूज करूं या ना करूं। उसके बाद अपन को ऐसे प्रोसीजर लगाने चाहिए उस सैंपल पर जिसकी दम पे अपन क्या ले पाए, रीजनेबल अश्योरेंस, और क्या दे पाए, अच्छा ओपिनियन। तो when performing audit sampling, the auditor perform procedure to obtain evidence that population from which sample is drawn is complete.
तो तीन चीजों का ख्याल रखना है जब आप सैंपल को डिजाइन करेंगे। पहला, ऐसा सैंपल उठाए जिसमें आपको पता हो पर्पस क्या अचीव करनी है और कौन सा ऑडिट प्रोसीजर लगाना है और लगा भी पाएंगे कि नहीं। दूसरा, अपन को देखना है वहां पे मिस स्टेटमेंट या डिविएशन होंगे और कौन सा पॉपुलेशन यूज करना है वो अपन को देखना पड़ेगा। और तीसरा, अपन को ऑडिट सैंपलिंग जब अपन लगा रहे हैं तो ऑडिटर को ऐसे प्रोसीजर परफॉर्म करना है जिससे अपन क्या ऑब्टेन कर पाए, एविडेंसेस कि भाई ये सब सही है और जो पॉपुलेशन है वो भी कैसी है, कंप्लीट है। चलो ये तो हो गया पॉपुलेशन का, सॉरी सैंपल का डिजाइन। अब बात करेंगे size. What do you mean by size? Sample size मतलब कितनी क्वांटिटी ऑफ सैंपल को उठा करके उसको चेक करना है, उसे अपन क्या बोलेंगे बताइए, सैंपल साइज। तो sufficient sample size to reduce the sampling risk to an acceptably low level. ये लाइन मेरे को समझ नहीं आई, ये लाइन मेरे को समझ नहीं आई।
सर उतना लेवल चेक करेंगे कि जिसमें रिस्क सबसे मिनिमम होगा, वहाँ पे सफिशिएंट क्वांटिटी होगा।
इतना तो आपको सैंपल उठाना पड़ेगा जिससे आप अपने रिस्क को एक्सेप्टेबली लो लेवल तक ले आओ। लाखों ट्रांजैक्शन में से एक ट्रांजैक्शन चेक करके भी तो बोल सकते हैं ना अपन, एक ही को ट्रांजैक्शन को चेक करके मैं बोल दूं ओपिनियन सही है, नहीं भाई, इतना तो साइज उठाओ जो रीजनेबल हो। आज अनुष्का की बात सुन के, क्योंकि उन्होंने क्लास अटेंड नहीं किया और वो जवाब नहीं दे पाई, इसके कारण अगर मैं सबके साथ मारा पीटी कर दूं चलेगा क्या? नहीं ना, ऑब्वियस सी बात है भाई, मेरे को रहना चाहिए। एक से पूछा, दो से पूछा, चार से पूछा, आठ से पूछा, नौ से पूछा, जब लगा कि भाई टेन परसेंट या twenty percent of the class जवाब नहीं दे पा रही, मतलब समझ में आ गया बच्चा पढ़ाई नहीं कर रहा है, ऑब्वियस सी बात है। तो ये कंसेप्ट क्या हो जाएगा कि आपको सैंपल साइज भी इतना सफिशिएंट रहे ताकि आपका ऑडिट रिस्क क्या हो सके कम। एक आध दो से काम नहीं होगा, वो डिपेंड करेगा। डिपेंड किस पर करेगा? पॉपुलेशन के ऊपर। पॉपुलेशन कितनी बड़ी है, जितनी बड़ी पॉपुलेशन उतना सारा यूनिट, जितनी कम पॉपुलेशन उतना कम यूनिट, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्या ये बात समझ में? चलो बहुत शानदार पॉइंट है। सेकंड पॉइंट ये भी आप ही समझाएंगे, level of sample risk affect the sample size. ये मुझे समझ नहीं आया।
जितना ज्यादा लेवल होगा उतना ज्यादा सैंपल साइज होगा।
वेरी गुड, जितना आपको लग रहा है सैंपलिंग रिस्क है उतना ज्यादा आप चेक करोगे तो साइज भी उतना इंक्रीज रहेगा। Very good. Size can be determined by statistical formula और बाय यूजिंग पीजे। या तो स्टैटिस्टिकल सैंपलिंग होती है तो नॉन स्टैटिस्टिकल होती है। कुछ भी डाउट नहीं? आइए, selection for item for testing. आप मुझे बताइए कैसा आइटम सेलेक्ट करना चाहिए, कैसा जिसमें पॉपुलेशन की झलक हो या ना हो। अगेन मैं सेम एग्जांपल ले रहा हूं कि जब मैं बोल रहा हूं अभी ऐसे 200 पूछने वाला हूं तो मुझे कैसे बच्चे से पूछना चाहिए जिसने क्लासेस अटेंड किए या नहीं किए? करिए, क्योंकि अगर ऐसा बच्चा जिसने अटेंड नहीं की होगी मतलब वो पॉपुलेशन को क्या नहीं कर रहा है, वो रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है। वेरी गुड, रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, उससे पूछूंगा तो गड़बड़ हो जाएगा। और अच्छा फिर अगर मुझे पूछना है तो मैं बोल रहा हूं बेटे फिर आपसे पहले पूछूंगा, फिर आपसे पूछूंगा, फिर आपसे, फिर आपसे, फिर आपसे, आखिरी वाला बच्चा क्या चल रहा है? ऐसा बेटर रहेगा। और अगर मैंने ऐसा बोल दिया कि ऐसे 200 अभी पूछने वाला हूं, फटाफट जल्दी जवाब देना है, क्या सबका जिया धड़क धड़क हो जाएगा बेटा? यस। क्यों हो जाएगा? क्योंकि सबके इक्वल चांस है, किसके? सिलेक्शन के। तो वही बोल रहा है भैया, आइटम को कैसे सेलेक्ट करो, तो select item in such a way that each item has a chance of selection. ऐसा आपका बाइजनेस नहीं होना चाहिए, सबको लगना, सारे आइटम को लगना चाहिए, मैं भी आ सकता हूं, मैं भी आ सकता हूं, मैं भी आ सकता हूं। फिर क्या बोला है, why with statistical sampling each unit has a known probability of being selected. बोले हाँ, बाइजनेस जहां होती है ना आपका पर्सनल, तो आप जनरली बड़े-बड़े आइटम उठा लेते हो, छोटे-छोटे रह जाते हैं। लेकिन स्टैटिस्टिकल वाला जो फॉर्मूले से चलता है, उसके अंदर इमोशंस नहीं है, उसके अंदर ये नहीं कि बड़े-बड़े ही उठाना है, वो सबको उठाता है। तो स्टैटिस्टिकल में चांसेस ज्यादा है कि सभी आइटम क्या हो सकते हैं, सेलेक्ट हो सकते हैं। आया कि नहीं आया? पक्का। With non statistical sampling judgement is use for selection. समझ में आ गया? कितने पॉइंट हो गए? तीन। पहला सैंपल डिजाइन, दूसरा सैंपल साइज, तीसरा सैंपल सिलेक्शन। पहला sample design, sample size, sample selection. अरे पहला sample design, sample size, sample selection. अब क्या करना है? सेलेक्ट भी कर लिया, हो भी गया। अब perform audit procedure, very good. Perform appropriate audit procedure. सबके ऊपर अलग अलग लगता है भाई, किसी के ऊपर लगेगा फॉर एग्जांपल इंस्पेक्शन, किसी पर लगेगा इंक्वायरी, किसी के ऊपर लगेगा एक्सटर्नल कंफर्मेशन, किसी पर लगेगा ऑब्जर्वेशन, किसी पर लगेगा एनालिटिकल प्रोसीजर। याद आ रहा है? I R R plus A E I O, याद आ रहा है? पक्का? चलो तो भैया ये है परफॉर्म अप्रोप्रिएट ऑडिट प्रोसीजर। अच्छा, कई बार आप शायद किसी चीज के ऊपर ऑडिट प्रोसीजर नहीं लगा पाओगे। क्या होगा? किसी चीज पर क्या नहीं लगा पाओगे? ऑडिट प्रोसीजर नहीं लगा पाओगे। एग्जाम्पल याद करो, ऐसे 505 क्या था? ऐसे 505 external confirmation, Samsung versus Apple. Apple का मैं ऑडिट कर रहा था या सैमसंग का मैं ऑडिट कर रहा था, मैंने कहा यार वो एप्पल तुम्हारे उसमें दिख रहा है, मुझे बैलेंस पता करना है। सैमसंग ने बोला भैया मत करो, मत उंगली करो, दिक्कत हो जाएगी, केस वेस वैसे ही बहुत पेचीदा चल रहा है, हम हारने वाले हैं, इन लोग और थोड़ा भड़क भुड़क जाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी। किसने मना किया मेरे को करने से? सैमसंग ने। अब मैंने सैंपल में तो निकाला था एप्पल का नाम, सैमसंग के पास तो कितने सारी लिस्ट है, लंबी लिस्ट थी 600 लोगों की। मैंने कहा एप्पल निकालते हैं अपन, एप्पल में से देखेंगे। लेकिन उसने बोला नहीं भैया इसमें मत उंगली करो। अब ये क्या हो गया, उसने मेरे को ऑडिट प्रोसीजर लगाने नहीं दिया। किसके ऊपर? एप्पल के ऊपर। तो फिर अपन ने क्या पढ़ा था वहां पे कि जब आप किसी के ऊपर ऑडिट प्रोसीजर ना लगा पाओ तो आप क्या लगाओ, ऑल्टरनेटिव ऑडिट प्रोसीजर। चलो एप्पल के बारे में तो अपन ऑल्टरनेटिवली पता कर लेंगे, लेकिन अपन को तो ये जानना है ना कि वहां 600 जो वेंडर लिखे हैं उन 600 में से कम से कम इतने लोगों की चेकिंग हो जाए कि अपन को विश्वास हो जाए कि पूरे 600 तो अपन पता नहीं कर सकते, कम से कम 200, 150, 100 पता तो चल जाए। अब एप्पल के बारे में नहीं पता कर पाएंगे क्योंकि वहां पे प्रॉब्लम है, तो एप्पल के बदले कोई अदर वेंडर से बात कर लेते हैं।
तो अदर दो चार वेंडर से बात कर लेते हैं, अगर वो दो चार सही है तो लगेगा चलो ठीक है एप्पल पर कुछ और लगा लेंगे, लेकिन इनकी लिस्ट एकदम सही है। तो क्या बोला है, if auditor is unable to apply then perform on replacement item और shall treat that item as a deviation और मिसस्टेटमेंट। क्या ये बात समझ में आ गई? पक्का? चलो भाई, पहला क्या था मैं भूल गया, सैंपल डिजाइन, फिर था सैंपल साइज, फिर था सैंपल सिलेक्शन, फिर था अप्लाइंग ऑडिट प्रोसीजर। अब अप्लाई करने के बाद गलतियां निकलेंगी, तो अब आपको उसका नेचर पता करना है। यार गलतियों का भी अपना नेचर होता है ना, तो अपन को नेचर पता करना है, क्योंकि अगर एक जैसे नेचर की गलती हो रही है तो वो क्या हो जाएगा, फ्रॉड तो ठीक है, लेकिन ये भी होगा कि अगर पता चल गया अच्छा ये गलती हो रही है और ये बार बार हो रही है, तो अपन को उस गलती को सुधरवाना पड़ेगा या फिर उस पर रिपोर्ट करना पड़ेगा, कुछ भी होगा करना पड़ेगा। तो अपन को नेचर पता करना है, कौन सी मिस्टेक इनसे हो रही है, क्या कैलकुलेशन मिस्टेक ज्यादा हो रही है, क्या ये लोग एंट्रियां लिखना भूल जा रहे हैं, क्या ये लोग एंट्री गलत लिख रहे हैं, क्या ये लोग गलत अकाउंटिंग पीरियड में या गलत पीरियड पे एंट्री पास कर रहे हैं। भाई नेचर क्या है, हर गलती का अपना क्या होता है, नेचर। जैसे आप भी बोलते हो यार बार बार एक ही गलती होती है मुझसे, मैं ऊपर फिगर कुछ और देखता हूं, नीचे कुछ और लिखता हूं अकाउंट्स के पेपर में। ऐसा होता है आपके साथ? कैरी फॉरवर्ड मिस्टेक यहाँ पे हो जाता है 8349, वहां लिख दिया 834994, तो यहाँ 8349 है, वहां 8394 लिख दिया। ये गलतियां होती है, तो अपन बोलते हैं नहीं यार ध्यान रखना अपन को। तो ये नेचर है आपकी मिस्टेक्स का। कैलकुलेशन में मिस्टेक्स बहुत होती है, तो जिन बच्चों को पता है मेरी कैलकुलेशन मिस्टेक बहुत होती है, दो तीन बार कैलकुलेट करते हैं कि वापस सही है या नहीं है, सही आंसर आने के बाद फिर कैलकुलेट करते हैं यही सही है कि नहीं है। तो ये क्या कंसेप्ट है, नेचर। आपको आपकी गलतियों का नेचर पता होना चाहिए। वैसे हमें भी यहाँ पे क्या पता चलेगा, nature and cause of deviation. तो auditor shall investigate the nature and cause and evaluate the effect on other areas. क्योंकि नेचर की बात कर रहे हैं ना बेटा, सुनो ना, टैक्स में तुमसे कैलकुलेशन मिस्टेक होती है तो पक्का कॉस्ट में नहीं होती होगी। बोलो हाँ, क्या बोला मैंने, टैक्स में अगर तुमसे कैलकुलेशन मिस्टेक हो रही है तो कॉस्ट में थोड़ी ना होती होगी, होती है। मतलब टैक्स का इंपैक्ट कॉस्ट में भी जाएगा। क्यों? क्योंकि calculation mistake, it's not about tax, it's not about cost, it's about calculation. तुम अगर 8394 को 8349 लिखते हो तो अकाउंट्स में भी करते होगे, टैक्स में भी करते होगे, कॉस्ट में भी करते होगे। तो आपकी गलती का नेचर समझना है, क्योंकि नेचर सब जगह सेम होता है ना बॉस। अगर आपको गुस्सा आता है तो आपको गुस्सा सर्वत्र आता है। अब वो घर पे बैठो, ऑफिस में बैठो, कोचिंग में बैठो, कहीं पे बैठो, गुस्से का जो पॉइंट है वो पॉइंट है भाई, वो आप कहीं पे भी भड़क जाओगे। वो ऐसा थोड़ी ना घर पे इस चीज पे गुस्सा आता है, बाहर निकलो तो ही गुस्सा खत्म हो जाता है। तो ऐसा थोड़ी ना, वो आपका नेचर है यार। Like for me example me, अगर मेरा नेचर है कि मुझे गुस्सा आता है, लेकिन मुझे गुस्सा तब आता है जब कोई भी इंसान कोई ऐसी चीज जिसपे मेरा इन्वॉल्वमेंट नहीं है मेरा नाम लगा दे, फिर मैं बेटा खत्म, नेक्स्ट खत्म, बर्बाद। क्योंकि जिस चीज में मेरा नाम नहीं है मेरा नाम क्यों इन्वॉल्व कर, फिर वो मेरा दोस्त हो, रिश्तेदार हो, स्टूडेंट हो, कोई भी हो, मैं फिर पीछे नहीं हटता, क्योंकि ऑब्वियसली बात है वो मेरा, वो मेरा ट्रिगरिंग पॉइंट है।
वो पॉइंट दबा दिया आपने, फिर एक्सप्लोजन पक्का है। तो वो क्या हो जाता है भाई, वो कैसा पॉइंट है, वो मेरा नेचर है भाई, सबका अपना नेचर, सबके अपने गुड एंड बैड है, तो वो मेरा नेचर है, वो मेरा नेचर है, तो ऑन that basis घर पे भी मैं वैसा हूँ, बाहर भी मैं वैसा हूँ। वैसे यही बोल रहा है auditor shall investigate the nature and cause, ताकि ये पता चले कि अगर ये नेचर का यहाँ गड़बड़ है तो और भी अदर एरियाज में ये गड़बड़ी मिलने को हो सकती है। तो हमें क्या करना होगा, and that affect on other areas. समझ में आया कि नहीं आया? पक्का? ओके। अच्छा, कई बार सुनो ना, आप ध्यान से समझना, कई बार पता है क्या होता है कि कोई मिस स्टेटमेंट मिला और वो मिस स्टेटमेंट हमको मिला और हमें लगा यार ये तो बहुत गड़बड़ है, लेकिन वो मिस स्टेटमेंट जो मिला है हमें एक यूनिट को चेक करने से, कई बार वो मिस स्टेटमेंट सिर्फ उसी यूनिट पे रहता है और किसी यूनिट पे नहीं रहता। वापस से बोल रहा हूं, कई बार पॉपुलेशन से आपने कोई उठाया यूनिट, उस पर आपने ऑडिट प्रोसीजर लगाया, रिजल्ट आया नेगेटिव, और आपको लग रहा है कि भैया अब ये पूरे पॉपुलेशन में क्या है, ये आएगा नेगेटिव रिजल्ट। तो ऐसे केस को अपन बोलते हैं एनोमली। क्या बोलते हैं? Anomaly. So what is this anomaly? Anomaly means abnormally. Anomaly means abnormal. Abnormal मतलब, अबनॉर्मल मतलब जो नॉर्मल नहीं है बेटा, इंग्लिश कितना अच्छा इंग्लिश है, अब नॉर्मल जो नॉर्मल नहीं है। तो अनॉमली मतलब जो भाई नॉर्मल केसेस पे नहीं अप्लाई होता, मतलब ये कोई ऐसी चीज होगी जो सिर्फ उसी केस में अप्लाई हो रही है, हर केस में अप्लाई नहीं होगी। मतलब कई बार ऐसा हो सकता है कि आपको देखना होगा मिस स्टेटमेंट तो हुआ है ना, ये मिस स्टेटमेंट क्या हो गई, अनॉमली होगी। अगर ये अनॉमली तो इसको साइड कर दो, क्योंकि अनॉमली के चक्कर में अगर तुमने पूरे पॉपुलेशन को सेम ट्रीट किया तो आंसर ओपिनियन गलत है, सही है, गलत है। अगेन एग्जांपल सेम, अगर मैंने वो बच्चा जिसने क्लास अटेंड नहीं किया, अगर उससे मैं क्वेश्चन पूछूँ और पूरे पॉपुलेशन पर सेम ओपिनियन बैठा दूँ, क्या सही है कि गलत है? गलत है। तो अगर मैंने किसी एक ऑडिट, एक आइटम को उठाया, एक, अ, सैंपलिंग यूनिट को उठाया पूरे पॉपुलेशन में से, उस पर ऑडिट प्रोसीजर लगाया और मुझे लग रहा है कि भैया यहाँ पे मिस स्टेटमेंट या डिविएशन दिख रहा है, तो मुझे चेक करना जरूरी है क्या ये यूनिट पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर ये यूनिट पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है तो ये क्या है, अनॉमली। समझ में आया कि नहीं आया? और अगर ये यूनिट पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है तो चांसेस are very much कि और भी जगह ऐसी गड़बड़ी होंगी, मुझे और भी लोगों से क्या करना चाहिए, चेक करना चाहिए। मैंने यश से पूछा, यश बोला सर थोड़ा थोड़ा याद है। मैं कहा ठीक है भाई। मैंने फॉर एग्जांपल इंद्र से पूछा, सर बोला सर नहीं याद नहीं आ रहा। मैंने राहुल से पूछा, बोले सर मेरे को भी याद नहीं आ रहा है। इसका मतलब क्या समझ में आया?
किसी को भी याद नहीं, मतलब there is a misstatement, there is a deviation, समझ में आया? और ये पूरे पॉपुलेशन में मैंने पूछ लिया, तो मैंने भले ही इनको पकड़ा था, ये अनॉमली थे, लेकिन एक बार मेरा काम है ये चेक करना कि वाकई में ये अनॉमली है कि नहीं है। पता चला जो नॉर्मल है वो भी कोई काम के नहीं है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि भैया ऐसे केस में there are lots of what misstatement. अब मुझे ज्यादा से ज्यादा आइटम को चेक करना होगा। फिर जब इन चार लोगों को नहीं बना, अब तो मैं पूरी क्लास से पूछूँगा, यस और नो, तो मैं पूरे पॉपुलेशन के हर एक यूनिट को क्या करूँगा, पकड़ूँगा। तो ये जो अनॉमली वाला केस होता है ना, ये रेयरेस्ट होता है। क्या होता है? रेयरेस्ट। इसीलिए क्या लिखा है, in the rare case if the deviation of misstatement can be considered as anomaly, auditor must obtain high degree of certainty that it is not representative of population. अगर वो अनॉमली है, क्योंकि देखो बोलता तो नहीं है खुद कि मैं अनॉमली हूँ, नहीं, वो तो नॉर्मली है, वो तो पॉपुलेशन का हिस्सा है। तो भाई वो अनॉमली है या नहीं है, वो डिपेंड करेगा किसके ऊपर कि भैया आपको दूसरी चीजें चेक करनी होगी। अगर दूसरे में भी सेम चीज लग रही है तो भैया वो रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, पॉपुलेशन को, और अगर नहीं लग रही है तो ऑन that basis अपन ये बोल सकते हैं कि भैया वो क्या है, वो रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, पॉपुलेशन को, एंड हेंस वो क्या है, वो अनॉमली नहीं है। और वहाँ पे जो मिस स्टेटमेंट है वो सभी का क्या है, मिस स्टेटमेंट। बोले पका। चलो नेक्स्ट, प्रोजेक्टिंग मिस स्टेटमेंट। क्या मैं जान सकता हूँ what do you mean by projecting misstatement? हाँ, एक जगह अगर मिस स्टेटमेंट मिलती है तो हमें क्या लगता है, बाकी जगह भी होगी। मम्मी भी ऐसे ही सोचती है, एक जगह पकड़े गए फिर तो मम्मी पूरे चिट्ठे खुलवा देती है, बेटा एक बार झूठ बोला बेटा फिर तो तुम तब भी, भी बोला होगा, तब भी, भी बोला होगा, तब भी, भी बोला होगा, ऐसा कर करके पूरे झूठ पकड़ लेती है। वैसे ही ऐसे बोलते हैं प्रोजेक्टिंग मिस स्टेटमेंट। प्रोजेक्टर क्या करता है मुझे बताओ, what do you mean by projector? Projector देखा कभी जिंदगी में? यस, क्या करता है वो? बड़ा कर देता है, छोटी सी इतनी सी स्क्रीन आईपैड की आपके सामने इतना बड़ा कर देगा, वो ब्रॉडर व्यू दिखाता है। तो प्रोजेक्टिंग मिस स्टेटमेंट मतलब एक मिस स्टेटमेंट मिली तो हम उसे क्या करेंगे, प्रोजेक्ट कर देंगे, ब्रॉडर व्यू। और वही चीज यहाँ लिखा है, project misstatement to obtain a broader view, but this may not be sufficient to determine an amount. If it is an anomaly then excluded from. ये क्या बोल रहा है मेरे को समझ नहीं आया, सेकंड पॉइंट नहीं आया। If it is anomaly then excluded,
अगर ये एबनॉर्मल है तो इसको अगर एक ही जगह है तो बाकी जगह प्रोजेक्ट क्यों करेंगे?
ओके, और थोड़ा सा अच्छा, थोड़ा सा अच्छा। इंद्र आप कुछ बोल रहे थे?
अगर ये एबनॉर्मल है तो इसको अलग करेंगे।
ओके, क्योंकि ये किसको रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, पॉपुलेशन को। देखो if if any unit is a anomaly तो भाई वो फर्म को, सॉरी फर्म बोल रहा हूँ, वो पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, तो उसमें जो मिस स्टेटमेंट मिली है वही पूरी पॉपुलेशन में हो, ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि that is a very different case, that is anomaly.
आया कि नहीं आया भाई? वो डिफरेंट केस है यार। आप, हम आज अगेन वापस से वो एग्जांपल रिपीट करूंगा कि अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल अनुष्का से पूछा, अनुष्का ने जवाब नहीं दिया, तो भाई मुझे उन्हें डिफरेंट रखना है। अब मुझे आप लोगों से पूछना है, आप लोग जवाब दे पा रहे हो, that means okay the client, the classes are going in a good direction, आप मेहनत कर रहे हो। तो वो क्या हो जाएगा, अगर मान लीजिए वो क्या है, उनसे पूछूंगा भैया आपको क्यों नहीं बना, तो सर वो मैंने लेट ज्वाइन किया था। मैंने कहा ओ, तो मुझे समझ में आ गया कि she is not representing what दोस्तों पॉपुलेशन। अब मुझे बाकी पॉपुलेशन के बच्चों से पूछना है, एक दो तीन से पूछा, उन लोगों ने मस्त एकदम जवाब दे दिया, तो भाई ठीक है मैं समझ गया कि the thing are going into good direction. ये अनॉमली केस है, इस पर इनकी चीजों को मुझे पूरे पॉपुलेशन पर लगाना नहीं है। क्या ये बात समझ में आ रहा है? पक्का? चलिए, फॉर टीओसी, टीओसी क्या होता है? Test of control, no explicit projection of deviation is necessary. क्या बोल रहे हैं? टेस्ट ऑफ कंट्रोल कोई कागज पत्तल तो है नहीं कि यहां एक फिगर लिखा और यहां पे लिखा है, यहां एक फिगर लिखा है। टेस्ट, जब इंटरनल कंट्रोल बनता है तो एकदम अलग-अलग, एकदम जुदा-जुदा बनता है। आपको मेरे यहां पर एक जैसे बच्चों की रिसिप्ट मिल सकती है। यश ने अगर दस हजार रुपए दिया है तो इंद्र ने भी दस हजार दिया होगा, मेहुल ने भी दस हजार दिया होगा, अनुष्का ने भी दस हजार रुपए दिया होगा, ज-, जिज्ञासा ने भी दस हजार दिया होगा, तो सबने दस हजार दिया है। मिस स्टेटमेंट में अगर मैंने इनका एक हजार बुक किया, इनका एक हजार, तो चांसेस are very much कि अगर मैंने यश की रिसिप्ट नहीं बुक की होगी, नहीं एंट्री की होगी, हो सकता है मैंने जिज्ञासा की भी नहीं की, हो सकता है कि फॉर एग्जाम्पल मैंने इंद्र की भी नहीं की हो। लेकिन होगा क्या, अगर मैंने हो सकता है एक दस हजार को अगर एक हजार लिखा है यश का, तो चांसेस are very much कि आप सबकी रिसिप्ट भी कितने की एंट्री पास हुई होगी, एक हजार की। ये चांसेस हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि सब एक जैसे हो। लेकिन इंटरनल कंट्रोल में every control is very different from other control. जो मेरे यहाँ पे डिस्काउंट के लिए कंट्रोल है वो बुक्स के लिए देने के लिए नहीं है, जो बुक्स देने के लिए कंट्रोल है वो अटेंडेंस लेने के लिए नहीं है, जो अटेंडेंस लेने के लिए कंट्रोल है वो आपका क्लास में टेस्ट लेने के लिए नहीं है, जो टेस्ट लेने के लिए कंट्रोल है वो फॉर एग्जांपल फीस कलेक्शन के लिए नहीं है। सारे कंट्रोल सब कुछ क्या है, अलग है। तो एक जगह अगर कोई मिस स्टेटमेंट दिख जाए, एक्चुअली मिस स्टेटमेंट गलत शब्द है, डिविएशन दिख जाए, आप बोले वो दूसरी जगह भी ऐसा ही होगा, ऐसा नहीं है। तो उसको प्रोजेक्टिंग करना या उसको ब्रॉडर व्यू पे लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एवरीथिंग is different. क्योंकि you can not compare apple with orange, आप एप्पल को ऑरेंज के साथ नहीं कंपेयर कर सकते, एप्पल की अपनी चीजें, ऑरेंज की अपनी चीजें। तो इसीलिए हर इंटरनल कंट्रोल डिफरेंट है, इसीलिए आप उसका ब्रॉडर व्यू नहीं देख सकते। That is why इसमें बोला गया प्रोजेक्टिंग मिस स्टेटमेंट होता है, प्रोजेक्टिंग डिविएशन नहीं होता। इसके ऊपर क्या वर्ड लिखा है बेटा, यहीं से पकड़ लेना था, प्रोजेक्टिंग मिस स्टेटमेंट लिखा है सर, डिविएशन नहीं लिखा है। इसका मतलब टीओसी में हमें प्रोजेक्ट करने की जरूरत नहीं है। वापस से आइए, for test of control no explicit projection of deviation is necessary since sample deviation rate is also projected deviation rate for the population as a whole. क्योंकि वो बोल रहा है कि भैया जो कि सैंपल डिविएशन रेट रहेगा, ठीक है, जितना डिविएट हुआ है, ठीक है, तो उतना उस पूरे पॉपुलेशन में भी हुआ होगा, उस पर्टिकुलर जगह पे हुआ होगा, दूसरे पे नहीं हुआ होगा, और दूसरा क्योंकि एकदम क्या है, डिफरेंट है।
क्या ये बात समझ में आ गई? पक्का? तो पहला अपन ने क्या पढ़ा था मैं भूल गया। Sample design, sample size, sample selection, performing audit procedure, nature and cause of deviation और मिस स्टेटमेंट, प्रोजेक्टिंग मिस स्टेटमेंट। उसके बाद इवैल्यूएट the result. Evaluate करोगे किसको, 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 किसको?
Result of audit sampling.
हाँ, okay, result जो आपने ऑडिट प्रोसीजर लगाया किस पे लगाया?
Result of audit sample
sample पे। और उसके दम पे जो ओपिनियन दोगे वो किसके ऊपर दोगे? पूरे पॉपुलेशन के ऊपर। तो क्या बोल रहा है बॉस यहां पे? Evaluate the result and determine whether to use sampling provided reasonable conclusion about the, बोलो, about the population. Unexpectedly high deviation may lead to increase in ROMM unless further audit evidence is obtained. ये समझ नहीं आया, ये समझ नहीं आया।
Sir जो डेविएशन और मिसस्टेटमेंट आया है, अगर उसके ऊपर कोई और ऑडिट एविडेंस मिल जाए कि वो एक्चुअल मिसस्टेटमेंट या डेविएशन नहीं है, तब तक रोमम हाई रहेगा।
हम्म, ओके, क्या बोल रहा है? Unexpectedly high misstatement may lead to increase in ROMM. अगर हाई मिस स्टेटमेंट है तो इससे अपन को क्या लगेगा? एक जगह मिस स्टेटमेंट है तो risk of material misstatement क्या हो जाएगा? हाई। एक चीज गड़बड़ होती है ना तो अपन को लगता है सब गया। प्रैक्टिकल एग्जाम्पल अपने एग्जाम में ही देख लो, अकाउंट्स का पेपर गया, लगा का है, ग्रुप गया, निपट गए, सब हो गए। अरे भाई अभी टैक्स भी है, कॉस्ट भी है, अकाउंट्स भी है, लॉ भी, बाकी सब्जेक्ट भी तो है। एक पेपर में तुमको लगता है सब गया, क्यों? क्योंकि एक जगह मिस स्टेटमेंट होती है तो आपको लगता है भैया अब और भी जगह होगी, आपका रोमम क्या हो जाता है? हाई। एक जगह मिस स्टेटमेंट मिली, आपको लगा सब जगह होगी भाई, रिस्क ऑफ मटेरियल मिस स्टेटमेंट आई, तो फिर ये तो आप क्या करते हो, और फर्दर ऑडिट प्रोसीजर लगाते हो, फर्दर ऑडिट एविडेंस कलेक्ट करते हो, फिर आप बोलते हो नहीं नहीं यार सिर्फ वहीं पर ही था, बाकी सब अच्छा है। तो वो कब, वो क्या बोल रहे हैं? Unexpectedly high misstatement may lead to increase in ROMM unless further audit evidence is obtained. Further audit evidence obtain किया, आपको लगा नहीं है इतना कोई तो कोई टेंशन वाला नहीं था, it's okay, tension वाला नहीं है। क्या ये बात समझ में आई? पक्का? चलो next. Audit sampling has not provided reasonable base for population, then auditor may request management to further investigate or tailor the NTE to best achieve required assurance. ये भी बात मुझे समझ में नहीं आई।
जो सैम्पलिंग किया उससे उसको सफिशिएंट रीजनेबल एश्योरेंस मिला नहीं, तो उसकी वजह से वो और बाकी एफआई करना चाहता है।
हम्म, थोड़ा सा और अच्छे से इजी लैंग्वेज, थोड़ा सा और।
क्या बोल रहे हैं? अगर सैंपलिंग करने से हमें रीजनेबल अश्योरेंस नहीं मिला क्योंकि हमने नहीं लगा पाया, जो भी प्रॉब्लम हुई, तो हम मैनेजमेंट को बोलेंगे कि भाई आप क्या करो, हमें और इन्वेस्टिगेट करने का मौका दो, या और इन्वेस्टिगेट आप भी करके बताओ, या फिर अगर हम ही को इन्वेस्टिगेट करना होगा तो हम अपने एनटीई को बढ़ा देंगे, तो हमारा एक्सटेंट ऑफ चेकिंग हमारी बढ़ जाएगी। वही तो चीज बोला है, सिंपल, कोई भी रहा। चल हाँ, मुझे उम्मीद है प्रोसेस पार्ट समझ में आ गया। ये चार्ट ने आपकी बहुत हेल्प करेगा, क्योंकि जब आप ये पढ़ने जाएंगे तो मुझे पता नहीं आप क्या पढ़ डालेंगे बेटा। समझ में आया? जितना भारी भरकम यहाँ पे लिखा हुआ है उसी को ही चार्ट में लिख दिया है, बहुत इजी लैंग्वेज में। एक बार पढ़ के देख लेते हैं। सैंपल डिज़ाइन आपको याद होगा, क्या पढ़ा था अपने सैंपल डिज़ाइन में, मुझे बताइए। अपन ने क्या पढ़ा था कि ऑडिटर ने सैंपल डिज़ाइन ऐसा करना है जिससे वो ऑडिट प्रोसीजर लगा पाए और ऑडिट प्रोसीजर लगा करके वो एविडेंसेस को कलेक्ट कर पाए। साथ ही साथ उसे ये भी देखना है कि भैया वो पॉसिबल डिविएशन क्या हो सकता है, मिस स्टेटमेंट क्या हो सकता है उस पॉपुलेशन में, और उसे एविडेंसेस ऐसा कलेक्ट करना है, परफॉर्म ऑडिट प्रोसीजर ऐसा करना है जिसकी दम पे वो ये देख पाए कि हाँ भाई जो सैंपल पॉपुलेशन है वो क्या है, कंप्लीट हो। तो यही लिखा है। When designing and what दोस्तों audit sample, the auditor considers the specific purpose to be achieved and the combination of audit procedure that is likely to achieve that purpose. Consideration of nature of audit evidence sought and possible deviation of misstatement relating to the evidence will assist the auditor in determining what constitute a deviation and what for population. फिर बोला when performing audit sampling, auditor perform audit procedure to obtain evidence that population, uh, from which it is drawn is complete. तो यहाँ पे ना लिखी वही बात है, लेकिन वो ऑडिट की भाषा में लिखी है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चाहें तो इसे एक बार पढ़ सकते हैं, लेकिन आप जो मैंने आपको किसमें दिया है चार्ट में, उसी को ही याद करें, क्योंकि ये आपको याद होगा नहीं। फिर आप इसको याद करने के चक्कर में बहुत टाइम एंड एनर्जी वेस्ट करके दूसरी जगह पर टाइम ना दे, इससे अच्छा आप चार्ट का भी जो लिखेंगे वो आपको मार्क्स फैच करेगा, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसको पढ़ोगे तो भी एब्सोल्यूट मार्क्स नहीं आएंगे, रीजनेबल ही आएंगे। तो उसको पढ़ोगे तो उसके हिसाब से भी रीजनेबल मार्क्स आएंगे, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, नुकसान कहीं नहीं बेटा। समझ में आ गया पक्का? चलो नेक्स्ट कंसेप्ट पर आते हैं, इसी को ही लेकर के बहुत शानदार सी चीज़ है जो एग्जाम में आजकल काफ़ी फेमस होती जा रही है, जिसका नाम है फैक्टर्स अफेक्टिंग सैंपल साइज। मैं आपसे जानना चाहता हूं बेटा, इतनी सी लाइन पढ़ करके क्या समझ में आ रहा है? फैक्टर्स अफेक्टिंग सैंपल साइज मतलब ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से सैंपल का साइज बढ़ता है या घटता है? मुझे बताओ, मेरा टॉलरेबल मिस स्टेटमेंट का लेवल में इंक्रीज है, there is a increase in tolerable misstatement. क्या समझ में आया मैंने क्या बोला? There is a increase in tolerable misstatement. इसका मतलब क्या है? मेरे झेलने की शक्ति, तो मैं जो साइज लूंगा सैंपल की क्वांटिटी उठाऊंगा वो ज्यादा क्वांटिटी उठाऊंगा, कम क्वांटिटी? कम क्वांटिटी, ज्यादा ज्यादा, कम क्यों उठाऊंगा भाई? क्योंकि मेरी झेलने की शक्ति, मैं ज्यादा मिस स्टेटमेंट झेल सकता हूं, तो मेरे को लग रहा है ज्यादा क्यों चेक करूं मैं? अच्छा अपन झेल ज्यादा सकते हैं तो ज्यादा क्यों चेक करेंगे? बेकाम, बेकाम पढ़ा है ना, बी कॉम, हाँ बेकाम पढ़ा ना, वेरी गुड। तो बेकाम के अंतर्गत अपनी झेलने की शक्ति ज्यादा है कम है? बहुत ज्यादा। अपन को लगता है चालीस आ गए बहुत है, बस इतना ही तो चाहिए, क्योंकि एक रात की पढ़ाई में और कितना ले लोगे। तो ऑब्वियस सी बात है अपनी झेलने की शक्ति बहुत है। तो आप मुझे बताओ ज्यादा पढ़ के जाते हो कम पढ़ के जाते हो? कई बच्चे बोले बिना पढ़े निकल जाते हैं, सुबह फोन आता दोस्त का आज कॉलेज चल रहा है, क्यों एग्जाम है, अच्छा चलो, तो ऑब्वियस सी बात है। तो कई बार ऐसा हो जाता है क्योंकि भाई अपन उसमें नहीं पढ़ते, कम पढ़ते हैं, क्यों? क्योंकि अपनी झेलने की शक्ति ज्यादा है। इसी के ही कॉन्ट्रास्ट में सीए स्टडीज, झेलने की शक्ति ज्यादा है कम है? बहुत ही कम है। पांच नंबर का छोड़ के आते तो रोने लग जाते घर आकर के, दस नंबर का छोड़े चूड़ियां तोड़ दी बेटा आपने अपने कि ये क्या हो गया, भगवान इस दिन के लिए छह महीने मेहनत की थी कि दस नंबर का पेपर छूट जाए मुझसे, ठीक है ऑब्वियस है। और बीकॉम में पच्चीस पच्चीस नंबर का छोड़ के आ जाते हो, बोल के आते हो कि पचहत्तर का लिख दिया, इसमें भी काट काट के कितना काट लेगा, अरे आया कि नहीं आया? तो ऑब्वियस याद आप वहां अटेंड ही पचहत्तर का करके आते हो तो भी खुश हो कि ठीक है भाई चालीस आ जाएंगे, लेकिन यहां पंचानवे का करने के बाद भी खुश नहीं हो। तो इसीलिए आपकी यहाँ पे झेलने की शक्ति कम है, तो इसलिए आप पढ़ाई ज्यादा कर रहे हो, आप सैम्पलिंग में भी नहीं जाते, आप सोचते हो कवर टू कवर पर डालूं। यस और नो? यस, आया कि नहीं आया? तो अगर अपन बात करें, मुझे जल्दी बताएंगे। अब यहाँ पे दिख रहा है आपको इंक्रीज इन, उधर पे देखेंगे वो वाला पढ़ेंगे, टेस्ट ऑफ डिटेल पढ़े रहे, increase in tolerable rate of misstatement. तो इसके लिए अपन ने देख लिया डिक्रीज होता है। चलो अब ये पढ़ेंगे क्या लिखा है, second point, increase in amount of misstatement expects to find. English का हिंदी में बताओ ये क्या बोला है, increase in amount of misstatement expects to find.
Expectation की ज़्यादा मिलेगा।
Expectation है कि ज्यादा मिलेगा, क्या ज्यादा मिलेगा? मिस स्टेटमेंट। पहले इंक्रीज को नहीं पढ़ने का, पहले पढ़ो ये क्या amount of misstatement expects to find, misstatement हम हमें मिलेगा, फिर पढ़ो इंक्रीज इन, अच्छा ज्यादा मिस स्टेटमेंट मिलेगा, हमें लग रहा है कि ज्यादा मिस स्टेटमेंट मिलेगा तो हमें कम चेक करना चाहिए, ज्यादा चेक करना चाहिए। आया समझ में? नेक्स्ट, ये वाला पढ़ो, increase in auditor assessment of ROMM. ROMM ज्यादा, व्हाट इज रोमम? मुझे ऐसा लग रहा है कि मटेरियल मिस स्टेटमेंट होने के चांसेस, क्या करूँगा? चेकिंग ज्यादा की कम? ज्यादा चेकिंग करेंगे तो इंक्रीज इन व्हाट क्या हो जाएगा? सैंपल साइज। देखो लास्ट वाला, actual misstatement is more than tolerable. Actual misstatement ज्यादा है टॉलरेबल से, मतलब झेलने की शक्ति कम है, और एक्चुअली में हो तो फिर ज्यादा चेक करेंगे। देखो ज्यादा चेक करेंगे, ज्यादा चेक करेंगे, ज्यादा चेक करेंगे, ज्यादा चेक करेंगे। सर एक पॉइंट बीच में छूट गया था, stratification of population when appropriate. जब स्ट्रेटिफिकेशन होता है तो हम क्या करते हैं बताइए? पॉपुलेशन को हेट्रोजीनियस को होमो में कन्वर्ट करते हैं, तो पॉपुलेशन को छोटा-छोटा कर देते हैं। तो ऑब्वियस ही बात है, अगर आपके सामने पूरा पॉपुलेशन रख देते तो फिर तो आप ज्यादा क्या करते, चेकिंग करते, क्योंकि वेराइटी बहुत है ना, दो रुपए से लेकर के बीस रुपए से लेकर दो लाख तक, दो करोड़ तक। अब आपने क्या कर दिया, स्ट्रेटा बना दिया, तो ऑटोमेटिकली आपका क्या हो जाता है, अब साइज कम हो जाता है। क्यों? क्योंकि आप किसी में बहुत ज्यादा चेक करते हो तो किसी में से पांच परसेंट, दो परसेंट, ढाई परसेंट ही चेक करते हैं, समझ में? तो इसलिए वहां पे हमेशा सैंपल साइज क्या होगा, डिक्रीज। ये था टीओडी का, वैसे ही किसका है, टीओसी का। टीओसी क्या होता है रे? Test of control. पहला वाला पढ़ेंगे, इंक्रीज इन, हमें क्या लग रहा है, झेलने की शक्ति, तो फिर checking, increase in expected rate of deviation, deviation होने के चांसेस, तो हम चेकिंग कम करेंगे, अरे कम करेंगे, ज्यादा करेंगे, very good. Okay, increase in the extent of which auditor takes risk assessment, मतलब यहाँ पे रोमम ज्यादा लग रहा है तो चेकिंग ज्यादा करेंगे। Actual rate of deviation is more than tolerable, ज्यादा करें, सब में ज्यादा करेंगे, ज्यादा करेंगे, ज्यादा करेंगे, पहले वाले में कम करेंगे। ये एग्जाम में आता है और यही लिखना पड़ता है। सब ऐसे कैसे लिखेंगे, हम इसे ऐसे लिखेंगे, दिख रहा है आपके सामने, आपकी भी किताब में होगा टेबल बना हुआ, फैक्टर्स अफेक्टिंग what दोस्तों, सैंपल साइज। बोलो शीम पॉल, शीम पॉल पक्का। तो in this way we have completed our what दोस्तों, एस ए 530। मैं जानना चाहूंगा एस ए वाइज हमारे कौन कौन से हो गए, क्या 200 हो गया, क्या नाम है इसका कोई बता सकता है? Overall objective of independent auditor and conduct of audit in accordance with SAs. फिर हमारा कौन सा हो गया, ऐसे 500 क्या बोलते हैं? ऑडिट एविडेंस। फिर हो गया हमारा 505 एक्सटर्नल कंफर्मेशन। फिर हो गया हमारा 530 ऑडिट सैम्पलिंग। वापस से आते हैं ऐसे 200 कौन सा बताएंगे? Overall objective of independent auditor and conduct of audit in accordance with SAs. फिर ऐसे 500 ऑडिट एविडेंस, 505 एक्सटर्नल कंफर्मेशन, 530 ऑडिट सैम्पलिंग। कोई भी डाउट? अब एक और स्टैंडर्ड अपन करेंगे दोस्तों जिसका नाम है एस ए 210, जिसका नाम है agreeing the terms of audit engagement. क्या नाम है? Agreeing the terms of audit engagement. Sir ये स्टैंडर्ड क्या बोलता है, ध्यान से समझेंगे। एस ए 210 ये बोलता है कि जब आप ऑडिटर हैं और एज ऑडिटर अगर आप अपॉइंट हो गए हैं तो अपॉइंट होने के बाद आपको सबसे पहली चीज ये देखना होगा कि यहां पे माहौल है कि नहीं है। ठीक है भाई, एजीएम में आप अपॉइंट तो हो गए हैं, अब पहले तो ये देख लो माहौल है कि नहीं काम करने का। सब काम करने का माहौल है कि नहीं, मतलब पता चला वहां पे अकाउंट्स ही प्रिपेयर्ड नहीं है, तुमको बुला लिया ऑडिट कर लो, आपने बोला साहब अकाउंट्स, बोले तुम्हारा नाम क्या है? मैं कहा सर चार्टर्ड अकाउंटेंट। बोले बस इतना ही, आगे का नाम नहीं सुनना। चार्टर्ड अकाउंटेंट में बोले अकाउंटेंट का मतलब होता है जो अकाउंट्स प्रिपेयर करता है। मैनेजमेंट बोला तुम्हारा ही तो इंतजार कर रहे थे, तुम ही हो, आओ बनाओ, खुद ही चेक करो, घर जाओ। अब आप मुझे बताइए ऐसी उम्मीद लगा के कौन बैठा है मुझसे? मैनेजमेंट। मैं बोला साहब ये काम मेरा नहीं है। बोले तुम्हारा नाम अकाउंटेंट है। अरे मैंने कहा चार्टेड अकाउंटेंट है। बोले अकाउंटेंट तो है ना। मैं कहा सर मैं नहीं ये नहीं करूंगा। बोले तुमको सैलरी इसलिए तो डबल आदमी की दे रहे, एक चार्टेड की एक अकाउंटेंट की, तो तुम चेक करोगे हमारे लिए वो चार्टेड, तुम अकाउंट्स बनाओगे अकाउंटेंट, इसलिए तो तुमको इतनी सैलरी देने वाले, इतना पैसा देने वाले। मैंने कहा साहब नहीं, मैं नहीं करूंगा। तो फिर काम हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। आज फिर लड़ाई झगड़े से अगर सीरीज चालू होगी तो फिर लड़ाई झगड़े पे ही जाके खत्म होगी। तो इसीलिए जब आप पहले अपॉइंटमेंट हो जाए तो पहले चेक करो pre condition for an audit. क्या चेक करो? Pre condition for an audit, जिसमें वो बोलते हैं कि पहले चेक करो क्या अकाउंट्स अच्छे से प्रिपेयर्ड है या नहीं, as per applicable F R F. What is F R F? Financial reporting framework. तो सबसे पहली चीज अपन को यही देखनी पड़ेगी कि भाई क्या वहां पे प्री कंडीशन है या नहीं है। प्री कंडीशन का मतलब है कि क्या एफ आर एफ जो अप्लाई होने चाहिए थे क्या वो एक्सेप्टेबल है या नहीं है, क्या preparation of financial statement as per applicable F R F हुई है या नहीं हुई है, और क्या वहां पे नेसेसरी इंटरनल कंट्रोल है या नहीं for the preparation of financial statement. क्योंकि अगर इंटरनल कंट्रोल नहीं होंगे तो मतलब समझ जाओ बकवास बनाई है पूरी।
ढंग से कुछ नहीं बनाया, मन में आया ठीक है तेरे को चाहिए ना अकाउंट्स प्रिपेयर करके दूँ ना, कल आ जाना सुबह दे दूंगा, कुछ भी बना के दे दिया। अपने बच्चे के ट्वेल्थ क्लास का कोई सम चल रहा था, वही बोला यही दे दे, कागज फाड़ के वही दे दिया बेटा, ट्रेडिंग पीएनएल बैलेंस शीट, बोले अब चेक कर इसको बैठ के। अब आप मुझे बताओ अगर आपने ढंग से नहीं बनाया होगा तो मेरा चेक करने का तो कितना मेहनत लग जाएगा। मैं हर बार गलती निकालूंगा, मैं बोलूंगा सर ये तो है ही नहीं, सर ये तो है ही नहीं, सर ये तो है ही नहीं, बोलेगा हाँ बैठो ठीक करो। ये सब काम अपन को करना है क्या? नहीं। तो पहले से ही भैया ये चीजें पता कर लेनी है, क्या एफआरएफ तुम्हारा एक्सेप्टेबल है कि नहीं, क्या तुमने बनाया है कि नहीं फाइनेंशियल स्टेटमेंट। फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो बनी है उसके लिए जो इंटरनल कंट्रोल होने चाहिए, क्या वह इंटरनल कंट्रोल वहां है या नहीं है? क्या ये बात समझ में आ गई? उसके बाद एक चीज मैं आपको और बता दे रहा हूं, मैनेजमेंट आप लोग हो, मैनेजमेंट सुन लो, मेरे को एविडेंसेस चाहिए, इसके लिए मुझे हर वो इंफॉर्मेशन चाहिए जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड है। मैनेजमेंट बोल रहा है मेरे पास टाइम नहीं है, मत आना मेरे पास। क्या ऐसी जगह मैं काम करूंगा क्या? मैं बोल रहा हूं कि साहब मेरे को कुछ कुछ लोगों से बाहर बात करनी होगी, बैंक वाले से बात करनी होगी, बैंक स्टेटमेंट मंगाऊंगा, वो डेटर का कभी एक्सटर्नल कंफर्मेशन चाहिए होगा, कभी क्रेडिटर के साथ एक्सटर्नल कंफर्मेशन खेलूंगा, कभी आपके एम्प्लॉय से बात करूंगा। बोले ये सब मत करना, मैनेजमेंट मुंह पे मना कर दे रहा है, ये सब मैं करने नहीं दूंगा, चुपचाप ऑडिट करने आया ऑडिट कर। मैं बोल रहा भाई एविडेंस कलेक्ट करने के लिए ये सब चाहिए होगा, करना पड़ेगा। बोले मैं नहीं करने दूंगा। अब आप मुझे ये बताओ क्या मैं सबूत इकट्ठा कर पा रहा हूं? सुनाई नहीं दे रहा। नहीं। अब अगर मैं सबूत इकट्ठा नहीं कर पा रहा हूं और सबूत इकट्ठा नहीं होगा तो क्या मैं ओपिनियन दे पाऊंगा? और अगर ऐसा ओपिनियन जहां पे मैं ओपिनियन दे नहीं पाता फिर भी ओपिनियन लिखते हैं, उसको क्या बोलते हैं? Disclaimer of opinion. तो आगे जाकर के मैं ओपिनियन नहीं दूंगा, लेकिन मैं ओपिनियन नहीं दूंगा लेकिन अपना पैसा मांगूंगा कि साहब छह महीने से काम कर रहा हूं। बोले ओपिनियन, मैं कहा वो तो दिया नहीं, तो बोले पैसा भी मिलेगा नहीं, क्या लड़ाई होने वाली है आखिरी में? यस और नो? तो ऐसा जब अपन को अंत पता, अपन प्रोफेशनल लोग हैं, लड़ाई झगड़ा लड़के लेके नहीं जाएंगे, मोहल्ले में गाड़ी भर दी, थार में भर के लेके गए लड़कों को, ये सब काम अपन को नहीं करना है। तो ऐसी जगह जहां पता है कि आगे जाकर के लड़ाई फिक्स है, ऐसे काम को लेने का नहीं। तो पहले प्री कंडीशन देखो, प्री कंडीशन हो तो काम करो, नहीं हो तो काम मत करो। सर एक बार वापस बताओ ना प्री कंडीशन क्या क्या है। पहली प्री कंडीशन है कि एफआरएफ एक्सेप्टेबल होनी चाहिए, दूसरी प्री कंडीशन ये है कि प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट हो जानी चाहिए, तीसरी प्री कंडीशन ये है कि इंटरनल कंट्रोल वहां मौजूद होनी चाहिए, चौथी प्री कंडीशन ये है कि मुझे access to all information document होना चाहिए, access to all the person within and outside the entity होना चाहिए। ये सब होगा तो फिर मैं काम कर पाऊंगा, नहीं होगा तो मैं काम नहीं कर पाऊंगा। आइए पढ़िए क्या लिखा है। लिखा है भाई, determine whether FRF to be applicable is a preparation the financial statement is acceptable, obtain the agreement of management, it acknowledges and understands the responsibility. पहला है उनकी responsibility preparation of financial statement की, दूसरी exercising necessary internal control की, तीसरी to provide the auditor with access to all relevant information, additional information that auditor may request from the management, and unrestricted access to person within the entity from whom the auditor determine necessary to obtain audit evidence.
क्या ये बात समझ में आई? पक्का? अब ये वाला पॉइंट आप मुझे पढ़ के बताएंगे। सेकेंड पॉइंट जल्दी पढ़ेंगे, खोने वाले बच्चे बेटा जाग जाएं, आ जाओ, मैं पूछने वाला हूं आपसे। पढ़ लिया? कौन सा बच्चा बता रहा है? चलो अंशिका, अनीशा सॉरी।
अगर मैनेजमेंट कुछ लिमिटेशन बता रहा है ऑडिटर के काम पे।
हाँ, जिसकी वजह से ऑडिटर को ये लग रहा है कि मैं क्या दूंगा, डिस्क्लेमर ऑफ ओपिनियन दूंगा, इन अदर वर्ड्स ओपिनियन ही नहीं दे पाऊंगा, तो फिर ऐसे केस में ऑडिटर शुड not accept, काम नहीं लेना चाहिए। सर आगे भी कुछ लेगा है, okay unless required by law. Law बोल रहा है तो काम लेना ही पड़ेगा, अब लॉ को कैसे मना कर सकते हैं? सर लॉ क्यों बोल रहा है? केस हुआ था सत्यम का, कुछ डायरेक्टर ने छोड़ दिया और कुछ को गवर्नमेंट ने उठा के जेल में डाल दिया। सत्यम कांड हुआ, सत्यम कंपनी का एक बहुत बड़ा स्कैम हुआ था, 2008 के आसपास की बात है। अब ये स्कैम में भाई जो जेल में बैठा है रामलिंग राजू, उससे अपन बातचीत नहीं कर सकते। कुछ लोगों ने तो नौकरी छोड़ दी, डायरेक्टरशिप छोड़ दी, वो घर पे बैठे हुए, उनसे भी बातचीत नहीं कर सकते। अब प्रॉब्लम ये हो गई कि भैया यहाँ पर जो ऑडिटर है वो नया आया, कौन? डिलॉइट्स। पीडब्ल्यूसी ने तो कांड करके चला गया था, अब डिलॉइट्स आया पीछे से काम करने। डिलॉइट बोला भैया कैसे करूं यार, मेरे को इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी, ये है वो है। अच्छा, जब ये डायरेक्टर लोग छोड़ के गए तो फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने नए 3 डायरेक्टर बैठाए, जिसमें से एक थे दीपक पारेख साहब, एचडीएफसी बैंक के chairman, by qualification is a chartered accountant. हमारे लिए गर्वान्वित बात थी कि भैया एक सीए को क्या किया गया, वहां पे बैठाया गया, क्यों? ताकि भैया आप ये डूबती हुई कंपनी का सहारा बनिए, जैसे तैसे अपनी लीडरशिप से उसको उठाइए। ठीक है भाई, बैठ गए उन लोग तीनों जा करके। उनके लिए भी जितना नया डायरेक्टर के लिए, ऑडिटर के लिए था, उतनी ही नई कंपनी किसके लिए भी थी, डायरेक्टर के लिए, क्योंकि डायरेक्टर भी पहली बार ही बैठे थे वहां पर जाकर के। एचडीएफसी बैंक का चेयरमैन, सत्यम से कोई लेना देना नहीं। तो भैया यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर अब और डायरेक्टर पो-, अ, ऑडिटर पहुंचा, बोले साहब ऐसे 210 pre condition of an audit, आपसे जो जो इन्फॉर्मेशन मांगूंगा देना पड़ेगा, आपको एक्सेस देना पड़ेगा person within entity and outside entity, आपका काम है अकाउंट्स तैयार करना। बोल रहे साहब मैं भी अभी अभी आया, मैं नहीं दे पाऊंगा। बोले मैं नहीं दे पाऊंगा, ये क्या होता है, इसके कारण मेरे को क्या देना पड़ेगा, डिस्क्लेमर ऑफ ओपिनियन, जाओ ऑडिट ही नहीं करता। तो भाई ऐसे में तो कोई ऑडिट नहीं कर पाता सत्यम का। It was required by law कि भैया ठीक है मिलजुल करके जैसे तैसे करो, निपटाओ उसको, क्योंकि किसी के पास इंफॉर्मेशन नहीं है, जिसके पास है वो जेल में बैठा है, उसको थर्ड डिग्री दे दे करके इंफॉर्मेशन निकलवा रहे हैं, वो उनका प्रोसेस अलग चल रहा है। लेकिन अभी तो तुम अपना चलाओ भाई यहाँ पे, ऐसे में तो कोई ऑडिटर नहीं, नहीं बनेगा, कंपनी बेसहारा पड़ी रह जाएगी। तो इसलिए बोला नहीं भैया, it if it is unless required by law, तब तो आपको क्या करना पड़ेगा, ऑडिट लेना ही पड़ेगा। Okay, If precondition are not present, the auditor shall discuss it with management. The auditor shall not accept the proposed if the auditor has determined कि FRF जो है वो unacceptable है या management जो है वो agree नहीं कर रहा है with the responsibilities of the above. क्या ये बात समझ में आ गई? चलिए नेक्स्ट कंसेप्ट क्या बोल रहा है, अग्रीमेंट। क्या क्या बातें आप अग्री करते हैं? तो दोस्तों अपन इसमें अग्री करते हैं, पहला objective and scope of audit. भैया मेरा ऑब्जेक्ट क्या है ऑडिट का, स्कोप क्या है, पहली बातचीत कर लो कि my object is to obtain reasonable assurance, absolute assurance नहीं है। प्लस कहीं ना कहीं मैं ओपिनियन देने आया हूं, मैं यहाँ पे जजमेंट देने नहीं आया। दूसरा रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑडिटर, मेरा क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैं एविडेंस कलेक्ट करूंगा, अकाउंट्स देखूंगा, चेक करूंगा, गलतियां बताऊंगा, गलतियां सुधरवाऊंगा नहीं, सिर्फ बताऊंगा। समझ में आया? नेक्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ मैनेजमेंट, तुम्हारा काम क्या मैनेजमेंट, हाँ अकाउंट्स वगैरह प्रिपेयर करना, फाइनलाइज करना, एफआरएफ के हिसाब से काम करना। Identification of applicable FRF, applicable FRF क्या क्या है वो आइडेंटिफाई करना आपका काम है। मैं कैसा रिपोर्ट आपको दूंगा, क्योंकि प्रॉब्लम क्या है ना, रिपोर्ट मैं अगर आपको अभी नहीं बताऊंगा ना कि रिपोर्ट कैसा दूंगा तो तुम कुछ भी मांग लोगे। तुम बोलोगे मेरे को कलरफुल चाहिए, मेरे को पाई चार्ट बना करके दे, मेरे को ग्राफ बना के दे, ये सब करने बैठा क्या मैं? मेरे को आईसीएआई ने एक स्टैंडर्ड बताया ऐसे 700, उसके हिसाब से रिपोर्ट बनेगी, वो जैसा बोलते वैसे ही रिपोर्ट मैं बनाऊंगा। तो पहले ही बता दे रहा हूं कहां पर आपको एंगेजमेंट में ही अग्रीमेंट जो बना रहा हूं ना सर, ये अग्रीमेंट को कोई और नाम दो ना, ओके इस अग्रीमेंट को अपन नाम दे देते एल ओ ई। क्या नाम देंगे? L O E. Sir what is L O E? Letter of engagement. तो ये जो लेटर ऑफ एंगेजमेंट है, इस लेटर ऑफ एंगेजमेंट के अंतर्गत मैं आपको बता दे रहा हूं कि भैया मैं जो हूं किस टाइप की रिपोर्ट दूंगा, और यह भी बता रहा हूं कि जो टाइप की रिपोर्ट मैं बोल रहा हूं कि मैं दूंगा, जरूरी नहीं है मैं वही दूं। सर क्या बोल रहे हो आप, ये अभी बोले कि वो बता दूंगा क्या रिपोर्ट दूंगा, अब बोलो जरूरी नहीं है कि वही दूं, क्योंकि हो सकता है आईसीएआई स्टैंडर्ड बदल दे। कई बार आईसीएआई बदल देता है। आईसीएआई ने बोला भैया नहीं, अब से जो रिपोर्ट बनेगी वो इसके हिसाब से बनेगी, मुझे उसके हिसाब से बनानी पड़ेगी। तो हाल फिलहाल तो ये है, आईसीएआई कुछ बोलेगा मुझे उसकी माननी पड़ेगी। तो इसीलिए क्या है भैया, a statement that there may be circumstances in which report may differ from its expected form and content. तो जल्दी बताएंगे बेटा, पहला objective and scope of audit, responsibility of auditor, responsibility of management, फिर हमारा identification of applicable FRF, reference to expected form and content of the report, और एक और स्टेटमेंट की ये जो रिपोर्ट मैंने आपको बताई है उस रिपोर्ट से अलग रिपोर्ट भी मैं दे सकता हूं।
कोई भी डाउट? जल्दी एक्टिवली मुझे बताएंगे, जल्दी बताएंगे कि भाई एक ऑडिटर कितने साल के लिए आता है? पांच साल। पांच साल के लिए एक ऑडिटर आएगा तो ये जो पहली बार घुसा था ऑडिटर तो उसने दिया था लेटर ऑफ एंगेजमेंट। पहली बार घुसा था तो क्या दिया था? Letter of engagement. हर साल, हर बार, बार बार लेटर ऑफ एंगेजमेंट देगा ना? नहीं, एक बार दे दिया ना, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बातचीत हो गई ना, सब बातचीत हो गई, बार बार दूंगा क्या? Answer is no. लेकिन कभी कभार देना पड़ सकता है। साहब कब? जब आप मेरी बात को समझे ही नहीं थे, मैंने लिख के दिया था प्योर इंग्लिश, तुमने समझा पता नहीं अपना इंग्लिश, उस इंग्लिश के चक्कर में क्या हो गया, मेरे और आपके बीच में लफ-, लफड़े हो गए। इस साल तो जैसे तैसे अपन ने बेटा एक दूसरे को मारते पीटते निकाल दिए, अगले साल मेरे को ये सब नहीं चाहिए। अगले साल मैं आपको बता दे रहा हूं इस लाइन का मतलब ये है, जो आप समझ नहीं पाए थे वापस से लिख दे रहा हूं, अदर वर्ड्स में लिख दे रहा हूं, और ये देख लो, आप मंजूर है तो काम करता, नहीं तो मैं छोड़ दूंगा। तो इसीलिए भैया वो लफड़ा ना हो जो पहले ही गलत फहमी थी वो चीज। दूसरा, मुझे कोई टर्म्स को चेंज करना है तो मैं एक नया दूंगा आपको, या फिर सीनियर मैनेजमेंट ही चेंज हो गया, मेरा आपके साथ बातचीत हुई था, आप लोगों ने छोड़ दिया डायरेक्टर से, अब कोई नए डायरेक्टर आ गए, या change in the nature of the company, company का नेचर बदल गया, मेरा काम बदल गया, मेरा स्कोप बदल गया, मेरा ऑब्जेक्टिव बदल गया। गेटिंग my point और नॉट? कुछ रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट में चेंज आ गया, लॉ मेकर मतलब लाइक फॉर एग्जांपल आईसीएआई ने नया स्टैंडर्ड निकाल दिया, बोले सीए का काम सिर्फ ओपिनियन देना नहीं है, सीए को अब ये भी करना होगा। ठीक है भाई, ऑब्जेक्टिव है मेरा चेंज हो गया, पहले मैं सिर्फ ओपिनियन देने आ रहा था, एविडेंस कलेक्ट कर रहा था, अभी आईसीएआई बोले ये ये भी करो तो वो भी मैं करके दूंगा। तो वो उस, उस टाइम पे जब ऐसे चेंजेस आएंगे तब आपको क्या करना पड़ेगा, नया एलओई देना पड़ेगा। तो रिकरिंग ऑडिट में actually what is recurring, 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 बार बार, पहले साल से दूसरे साल, तो ऐसे केस में वैसे जनरली क्या नहीं देना पड़ता है, एलओई नहीं देना पड़ता, लेकिन हम एलओई देंगे। कब देंगे? अगर इनमें से कोई चीज हो गई, जैसे पहला, अगर एंटिटी मिसअंडरस्टैंड करती है हमारे ऑब्जेक्टिव को, कोई स्पेशल टर्म्स है, चेंज इन सीनियर मैनेजमेंट है, सिग्निफिकेंट चेंज इन ओनरशिप है, change in nature size of business है, चेंज इन लीगल रिक्वायरमेंट है, एफआरएफ में चेंज है, या change in any other reporting objective. कोई भी डाउट? पक्का? अच्छे से बोलो ना, यस और नो। चलो संभालो बेटा अपने आप को, ठीक है, अब ध्यान से समझेंगे। अब मुझे बताएंगे दोस्तों, हो जाता है कई बार ऐसा कि मैनेजमेंट जो है उसने अफरा तफरी में बोला साहब आ जाओ, अच्छा आपकी ये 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 इच्छा है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, सब एलओई साइन वाइन कर दिया, सब कुछ हो गया, बैठा दिया। बाद में मैनेजमेंट को लग रहा है ये ऑडिटर बहुत उंगली कर रहा है, तो फिर मैनेजमेंट ने बोला देखो साहब एलओई में लिखा तो जरूर है, लेकिन ना हम आपको एक्सेस नहीं दे पाएंगे। लिखा है access to person outside the entity, sorry हम आपको एक्सेस नहीं देंगे। अब ये क्या करना चाहते हैं, लेटर ऑफ एंगेजमेंट में चेंजेस लाना चाहते हैं। कब लाना चाहते हैं ये भी ऑडिट एक्सेप्टेंस होने के बाद, लेकिन ओपिनियन देने के पहले। अब ये चेंजेस ला रहे हैं तो इसके कारण क्या होने वाला है कि मुझे ऐसा लगेगा शायद इसकी वजह से मुझे ओपिनियन देने में तकलीफ हो जाए।
भैया एक्सटर्नल कंफर्मेशन मना कर दिया, ऑल्टरनेट ऑडिट प्रोसीजर नहीं है, मैं कैसे पता करूं इन डेटर्स के बारे में? मुझे लग रहा है भैया नहीं, ऐसे काम तो नहीं चलेगा। तो ऐसे केस में मैं क्या करूंगा, मैं मैनेजमेंट को बोलूंगा सॉरी बॉस, मैं तो नहीं करूंगा, ये चेंज नहीं होगा, जो है वैसे ही है, मैं वैसे ही ऑडिट करूंगा। मैनेजमेंट बोला चेंज नहीं करेगा, मैं बोला नहीं करूंगा, चेंज करेगा, बोले नहीं करूंगा, क्या डाउट। मैनेजमेंट ने बोरिया बिस्तर पहले फेंका, बाद में मेरे को फेंका और अब मेरे को बाहर कर दिया। बोले तुम्हारे जैसे ऑडिटर की जरूरत नहीं, बहुत है, उनको उठा लेंगे हम। मेरे को उठा के इन्होंने फेंक दिया। एक चीज़ ये भी हो सकती है, या फिर मैं खुद भी क्या करूंगा, रिजाइन, don't touch me, जा रहा हूं मैं, प्रोफेशनल आदमी, अरे आए कि नहीं, तो अपन ने खुद क्या कर देंगे बताइए, रिजाइन करेंगे। बचपन में छोटा छोटा बच्चा आप लोग थे तब आपने पढ़ा होगा कंपनी ऑडिट। कंपनी ऑडिट में जब ऑडिटर को उठा के बाहर फेंक दिया जाए, ऑडिटर या तो रिजाइन कर दे, तो फिर ऐसे केस में ऑडिटर को किसको बताना पड़ता है? आरओसी। आरओसी को रोते हुए बताना पड़ता है, आंसुओं से खून से लिखना पड़ता है एडीटी थ्री फॉर्म, ठीक है। और एडीटी थ्री फॉर्म अपन को सबमिट करना पड़ेगा आरओसी के पास, याद आ रहा है। और वही बात यहां पर पे भी लिखी है, क्या लिखी है, the auditor shall not agree to a change in the terms of audit engagement. वैसे अग्री करने की जरूरत नहीं है। If Prior to completing the audit engagement, the auditor is requested to change the audit engagement to an engagement conveys a lower level of assurance. The auditor shall determine whether there is a reasonable justification for doing so. If the terms of audit engagement are changed and the auditor and management shall agree on our new terms of audit engagement in an engagement letter. If the auditor is unable to agree to the change of terms of audit engagement and is not permitted by management to continue the original audit engagement, the auditor shall withdraw from the audit engagement. या फिर एंड, एंड सॉरी एंड या फिर नहीं एंड ये भी देखना है कि क्या मुझे रिपोर्ट करना है क्या ओनर्स को, टीसीडब्ल्यूजी को, रेगुलेटर को, अगर करना है तो वो भी करेंगे। बोल दो नाजरा, समझ में आया पक्का? कुछ एडिशनल मैटर्स भी हैं जो कि आपको लेटर ऑफ एंगेजमेंट में लिखने पड़ते हैं। सर एडिशनल मैटर क्या, जैसे कि स्कोप ऑफ ऑडिट क्या रहेगा, मेरा कम्युनिकेशन आपके साथ कैसा रहेगा, हम लोग किस में बात करेंगे बेटा, पहले फिक्स कर लेते हैं अपन किस में बात करेंगे बताओ, लेटर या फिर मेल या फिर व्हाट्सएप पे नहीं करते रे छिछोरा, व्हाट्सएप पे क्लाइंट के साथ कौन बातें करता है, हे ही व्हाट्सएप, ठीक है, मिसिंग you, ये सब चलेगा क्या नालायक। चलो तो अगर अपन बात करें प्रोफेशनली, अपन को मेल में बात करना है, लेटर में बात करना है या फिर मीटिंग करना है, ये सब पहले ही बात कर लो। आपको एक सच्ची बात बताता हूँ कि ऑब्वियस है, ये अपन को लग रहा है ऐसा भी क्या मीटिंग के लिए पहले से बात होती है, होती है, बड़े लोग ऐसे ही होते हैं, ठीक है। जैसे my father is a chartered accountant, he is a practising chartered accountant, उनके बहुत बड़े क्लाइंट है दिल्ली के सुप्रीम कोर्ट का एडवोकेट। भाई वो आदमी से बात करने का टाइम फिक्स है, पहले से पापा को पता है यही डेट पे ही बात होगी, और उनका कंसेप्ट भी क्लियर है कि मैं इसी फॉर्मेट पे ही बात करूंगा। मतलब आप उनको डायरेक्टली कॉल भी नहीं कर सकते, बड़ा आदमी कॉल भी नहीं कर सकते, उनका सेक्रेटरी हमेशा वही फोन उठाता है।
तो भाई बड़ा आदमी है ना यार वो, वो मतलब इतना बड़ा आदमी है कि उनके बेटे की शादी में सारे बड़े पॉलिटिशियंस आए, लाइक फाइनेंस मिनिस्टर वगैरह, ऐसे ऐसे लोग हैं। तो भाई सुप्रीम कोर्ट का एडवोकेट होना छोटा आदमी तो है ही नहीं वो, पहली चीज। तो ऑन that basis क्या हो जाता है कि उनसे बातचीत करने का पूरा फॉर्मेट डिस्क्राइब्ड है कि अब तो टेक्नोलॉजिकली बढ़ गए, तो भैया पहले ऐसा होता था कि आप मुझसे फेस टू फेस मिलने ही आओ, ऐसा ही होता था, पता है। उनसे बोलते थे कि हम मेल पे बात करें, बोले मैं इतना टाइम थोड़े ना, तुम वहाँ से मेल करोगे, मैं यहाँ से मेल करूँगा, मेल मेल खेलने का टाइम नहीं है। नाहटा जी आपकी फ्लाइट की टिकट भेज दी जाएगी, आपका फाइव स्टार होटल में स्टे रहेगा, गाड़ी मेरी लेने आएगी, इतने बजे से इतने बजे की मीटिंग है, आपकी रिटर्न फ्लाइट भी बुक मैंने करा दी है। यस, वही सब कराते थे, अपन नहीं करते थे, समझ में, वही सब का बड़ा आदमी यही है भाई। वो पहले से फ्लाइट की टिकट भेज देता था, उनकी टैक्सी उनकी खड़ी रहती थी कि पापा आए हैं तो भाई उनका जो भी टैक्सी होगा जो इन्होंने हायर किया वो है, होटल लेकर के जाते थे फाइव स्टार होटल, वहां पे स्टे है, भाई आपको आना है ऑफिस में इतने बजे से इतने बजे, जो आपको पॉइंट्स है वो लिखो, आप पॉइंट डिस्कस करते जाओ, फिर आपकी शाम की फ्लाइट बुक है, आप वापस निकल जाओ। ऑब्वियस है। तो वो बड़ा आदमी, उसको पता है मेरे को कम्युनिकेशन कैसे करना है, क्योंकि वो हमारी ऑडिट फीस में इंक्लूडेड नहीं था। और वो बड़े आदमी को हमने भी ये नहीं बोला कि भाई हमको फ्लाइट की टिकट नहीं, हम नहीं, हम खर्चा नहीं करें। उसको पता है मैं बुला रहा हूं, क्योंकि उसको पता है कि भाई चाहते तो कम्युनिकेशन फोन पे हो सकता है, ईमेल में हो सकता है, नहीं हमें चाहिए। तो बल्कि पता है क्या होता था, प्रोफेशनल लोग कितने प्रोफेशनल होते हैं इस बात को समझो। ऑडिट फीस जो तय हुई हुई, पापा अगर मीटिंग करने जा रहे हैं ना तो पापा को अलग से एक चेक मिलता था जो पापा लौटा के आते थे। मैं पापा थोड़े से इमोशनल साइड पे रहते हैं, उनको रिलेशन ज़्यादा मैटर करता है, उनको वो नहीं रखता। मैं बोलता क्या करके आते हो, ठीक है, मैं लिटरली ऐसे कई बार पापा को बोल देता, वो बताए, मतलब पापा बताए कि यार उन्होंने मेरे को इतने का चेक ऑफर किया, ठीक है, मैं तो साफ सर को मना, मैं कहा काय को, पहले तो चेक रखना चाहिए, बाद में पूछना चाहिए काय का था। बोले भाई ठीक है यार, वो वैसे ही वो इंसान का ऑडिट अपन कर रहे, ठीक है, अच्छा है, वो इतना तो वैसे ही खर्चा, वो बोलते वैसे ही तो इतना खर्चा कर रहा है, फ्लाइट की टिकट भेज रहा है, ये कर, मैंने कहा वो कमा रहा है इसलिए कर रहा है, आपका क्या जा रहा है। तो ऑन that basis मेरे पापा वो जमीन से जुड़े हैं यार, अब वो ऑब्वियस ही बात है, उनकी बात अलग है। तो कहीं ना कहीं क्या हो जाता है, ये प्रोफेशनलिज्म है, आप समझो, he knows कि he is taking a time of a professional. एक दिन का वो, वो अपनी भी एक दिन की कीमत जानते ना, ही is advocate, तो वो भी प्रोफेशनल लाइक सीएस की भी कीमत जानते। ठीक है, अपन एक टीयर टू शहर में रहते ना, अपन को अपनी खुद की इज्जत नहीं पता है, अपन को खुद को नहीं पता कि बीइंग अ सीए अपनी पर मिनट कॉस्ट होती है, पर आवर कॉस्ट होती है। मेरे मामा जी है मुंबई में, he is into top ten firms of Mumbai, Lodha and Lodha, ठीक है, बहुत बड़ी फर्म है, उस फर्म के वो पार्टनर हैं। वो अगर आए हैं ना, मान लो मैंने बचपन की याद है मेरी, अभी तो बहुत समय से मुलाकात नहीं हुई, लाइक शादी में आए हैं, like he used to talk और give any sort of consultancy to a client ना, after he used to talk to his secretary कि भाई ऐसा है उसको बिल भेज देना, मैंने उसे आधा घंटा कंसल्टेंसी दी है। आप समझ, यहाँ एक एक दो दो घंटा खा के चले जाता है क्लाइंट, और पैसे के नाम पे ऑडिट फीस ही दे दे, बड़ी बात है, ये लगता है ऑडिट फीस दे दी मतलब ठीक है, वहाँ आधा घंटा बात करने का बिल पहुँच जाता है। ये होता है, ये मुंबई में, दिल्ली में, बैंगलोर में, हैदराबाद में, ये है workings of a professionals. Getting my point? तो वो जानते हैं, तो पापा को एक्स्ट्रा चेक भी इसलिए ऑफर करते थे। पापा को तो भाई पता है कि वो जिस शहर में रह रहे हैं वहाँ पे ऐसा कुछ होता नहीं है, लेकिन उसको पता है वो दिल्ली में रहता है, उसको पता है मैं क्लाइंट का, वो, वो एडवोकेट पता है कैसा है, वो क्लाइंट का केस सुनने का डेढ़ लाख रुपए लेते हैं। केस सुनूँगा, लूँगा नहीं लूँगा पक्का नहीं है, it's a doctor fees ना, मैं आ रहा हूँ आपको चेकअप करूँगा, अब चेकअप करने के बाद आगे आपको मेरे से ऑपरेशन कराना नहीं कराना, that's your call, लेकिन पहले तो प्रिस्क्रिप्शन फीस लगती है ना, कंसल्टेंसी, वही कंसल्टेंसी फीस है उनकी डेढ़ लाख रुपए सिर्फ केस सुनाने की, बाकी केस लड़ना, कोर्ट में जाना, उसकी फीसेस तो पूरी अलग है। गेटिंग my point? पक्का? चलो अब आते हैं मेन बात पे। तो ये, ये कैसे कम्युनिकेशन होगा अपना, ये आपस में पहले ही क्या हो जाती है बताइए, बातचीत पहले ही कर लेते हैं। ओके, उसके बाद ये बहुत अच्छी लाइन लिखी है, कोई बच्चा समझाएगा तो मुझे बहुत खुशी होगी। थर्ड पॉइंट कोई बता सकता है क्या लिखा है? वेरी गुड, बताइए कौन बता रहा है? हाँ,
सर कि अपन ऑडिट दे रहे हैं जिसमें इनहेरेंट लिमिटेशंस है, हमको ये पता है, तो अपने को उस हिसाब से प्लान करना चाहिए according to SA.
Okay, very good, very good. और, और कुछ अच्छा और भी बता सकते हैं?
ऑडिट के भी कुछ इनहेरेंट लिमिटेशंस है और टेस्ट एंड कंट्रोल के भी कुछ हैं, दोनों को ध्यान रखते हुए हम लोग को मतलब
ऑडिट, अ, मतलब प्लान करना है, ओके।
प्लान करना है।
लेकिन आपने जो बोला वो करेक्ट है, लेकिन इस पर्टिकुलर लाइन के हिसाब से नहीं है। पहले तो ये समझो अपन कहाँ खड़े हैं, अपन क्या कर रहे हैं, अपन अपने मन से बातें नहीं कर रहे हैं, अपन बात कर रहे हैं क्लाइंट से। एलओई किसके लिए? क्लाइंट के लिए। तो अपन क्लाइंट को बोलते हैं भाई क्लाइंट सुन, there are inherent limitations, मैं कितना भी अच्छा ऑडिट प्लान कर लूँगा ना, there are some unavoidable risk. मतलब ऐसा मत करना कि मेरे यहाँ से निकलने के बाद बोलना ये फ्रॉड नहीं निकला था तुमसे, ये एरर नहीं निकला, नहीं निकाल पाऊँगा। एब्सोल्यूट एश्योरेंस देने नहीं बैठा हूँ। कैसा एश्योरेंस दे रहा हूँ? रीजनेबल एश्योरेंस। तुम्हारा काम कर दूँगा ये है, लेकिन there are inherent limitation. मैं कैसे उस चीज के लिए बोल दूं कि मैं जजमेंट दे दूँगा? तो भैया पहले ही बता दो, कल के दिन उंगली उठाएगा ना यार वो, तो पहले ही बता दो क्या कि भैया the fact that because of inherent limitation together with a limitation of internal control, there is unavoidable risk that audit is properly planned and performed in accordance with SA. वहाँ पे unavoidable risk रहेगा ही रहेगा, भले ही मैं ऑडिट को कितना भी अच्छे से प्लान कर दूँ, परफॉर्म कर दूँ। क्या ये बात समझ में आई? पक्का? Next, arrangement regarding planning and performing of the audit, including composition of audit team. मेरी ऑडिट टीम में कौन-कौन लोग आएँगे, कब कब आएँगे, Expectation that management will provide what दोस्तों, डब्ल्यू आर। अभी अपन ने डब्ल्यू आर पढ़ा नहीं है, कई कई जगहों पर हमें रिटर्न रिप्रेजेंटेशन चाहिए होता है, ये अपन बाद में पढ़ेंगे। Agreement of management to make available audit draft financial statement, भैया आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट मुझे देना पड़ेगा, ये आपकी जिम्मेदारी है, तभी तो मैं उसे क्या करूंगा बताइए, चेक करूंगा। तो ये सारी बातें अपन कहां पर लिखते हैं बताइए, एल ओ ई में। ये कुछ एडिशनल मैटर्स है। सर एल ओ ई का फुल फॉर्म क्या था? Letter of engagement. क्या ये बातें समझ में आ रही है आपको? पक्का अच्छे तरीके से आई है, ठीक है, सिंपल है। चलो तो इस तरीके से हमने ऐसे 210 की भी बातें जो है दोस्तों कंप्लीट कर लिए, ठीक है। अब, अब क्योंकि अपना ऐसे 200 हो गया है, 210 हो गया है, 500 हो गया है, 505 हो गया है और 530 हो गया है। ये कुछ स्टैंडर्ड्स हमारे हो गए हैं दोस्तों, ठीक है। अब ये स्टैंडर्ड्स का मुझे आपका लेना है रिटन टेस्ट, ठीक है, एज वेल एज अभी मैं लेना चाहता हूं ओरल टेस्ट भी, दोनों ही चीज लूंगा, ठीक है। अब वैसे आपको मेहनत करनी पड़ेगी मेरे साथ, ठीक है। रिटन टेस्ट के लिए मैं आपको थोड़ा समय दूंगा ताकि आपके पास एक्सक्लूसिव नोट्स आपके आ जाएं, जो कि आपके हैं, अभी भी नोट्स हैं सबके पास, बट फिर भी वो न्यू जो अपडेटेड नोट्स हैं वो आ जाएं। इसके बाद अपन रिटन टेस्ट प्लान कर लेंगे, बट ओरल टेस्ट जो है वो मैं प्लान करना चाहता हूँ। अब आपके कन्वीनियंस पे होगा, कल परसों नरसों, कल परसों परसों सब लोग पढ़ के आएंगे अच्छे से, अपने हिसाब से वीडियोस देख लेना, जिसका बैकलॉग है कवर करके आना बेटा। ये बहाना करो ना कि बैकलॉग है इसलिए नहीं हो पाया, ये गलत हो जाएगा। आप मेरे साथ चलो, देखो बेटा वैसे ही हमारे पास समय कम है, आप इसमें भी वर्किंग करोगे तो मुझे लग रहा है वो आपके लिए ही नुकसानदायक होगा। What am I doing is कि मैं चाहता हूँ परफेक्ट हो, इसलिए मैं आपका ऐसे ओरल टेस्ट भी रख रहा हूँ, रिटन टेस्ट भी रख रहा हूँ, तो मैं आपके साथ वो चीज़ कर रहा हूँ। तो थोड़ी मेहनत आपकी बढ़ जाती है, this is exam oriented batch, तो आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी, ठीक है। तो हम मिल रहे हैं परसों भी, मतलब कल तो मिलेंगे ही, लेकिन परसों हम मिलेंगे किसके लिए, ओरल टेस्ट। थोड़ा सा पार्ट टाइम ओरल टेस्ट होगा और पार्ट टाइम आपका क्या होगा, अपनी पढ़ाई होगी, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ो, कोशिश ये करो कि आपके जितने भी डाउट्स हैं आप मुझसे पूछ सको। वीडियोज़ अगर वापस है तो आपके ऐप में भी है, प्लस कुछ ज़्यादातर तो अभी पब्लिक ही है यूट्यूब पे, वो भी देख सकते हो, ठीक है। चलो तो thank you so much, tata Baba, see ya.